नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे, हम लोग UPSC and state PCS prelims को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें ले रहे हैं। और अगर आप लोग भी UPSC या फिर state PCS की तैयारी करते हैं या करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये सभी क्लासें आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। और एक बात और याद रखिएगा, ये प्रीलिम्स में तो आपको फ़ायदा पहुंचाएंगी और साथ में ही आपको मुख्य परीक्षा में भी फ़ायदा पहुंचाएंगी, आपका बेस मजबूत होगा। और अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT को पढ़ भी सकते हैं, उनसे और अच्छे से बेस मजबूत होता है आपका। और इसमें इसके लिए हम लोगों ने एक आपकी सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसमें आपके सभी सब्जेक्ट जिनसे आप देखते हैं कि प्रीलिम्स में आपके क्वेश्चंस आते हैं, उनकी सबकी क्लासें आपको मिल जाएंगी। और आपने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोग प्राचीन भारत में मौर्य साम्राज्य के बारे में बात कर चुके थे, जिसमें आपने देखा होगा कि हम लोगों ने चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बात की हुई थी। आप लोगों ने देखा होगा हम लोगों ने बिंदुसार के बात, बारे में बात की थी, अशोक के बारे में बात की थी। फिर मौर्य साम्राज्य की आप देखिए कि अर्थव्यवस्था क्या रही है, उसमें प्रशासन किस तरह से रहा है, धर्म किस तरह से रहा है, इन पर तमाम हम लोगों ने आंकड़े देखे थे, एक ओवरव्यू लेने की पूरी कोशिश की हुई थी। आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे मौर्योत्तर काल के बारे में। और जैसे ही आप देखेंगे कि मौर्यों का एक तरह से क्या होता है, मौर्य साम्राज्य का पतन होता है। अशोक के बाद आप देखते हैं कि बृहदत्त आता है अंतिम शासक के रूप में, और उसके बाद आप देखिए कि उसी उसकी हत्या कर देता है उसका एक शासक, उसका एक सेनापति जिसका नाम था पुष्यमित्र शुंग। किसकी हत्या कर देता है? अंतिम मौर्य शासक बृहदत्त की, और एक नए वंश की स्थापना करता है, उसका नाम था शुंग वंश। तो यहां से आपका मौर्योत्तर काल शुरू होता है। तो आप देखेंगे कि परवर्ती मौर्य शासकों के निर्बल पड़ यानी कि कमजोर पड़ जाने के कारण मगध में प्रशासन तंत्र शिथिल पड़ गया और देश के आंतरिक एवं बाह्य क्षेत्र पर खतरा मंडराने लगा। और ऐसी परिस्थितियों में मौर्य सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने अंतिम मौर्य शासक बृहदत्त की हत्या कर एक नवीन वंश की स्थापना की थी। एक तरह से आपकी आज की राजनीति या आज का जो परिदृश्य है उससे आप लोग एक तरह से तुलना करके देख सकते हैं। मान लीजिए किसी किसी राज्य में लंबे समय से किसी पार्टी का, एक राजनीतिक पार्टी का वर्चस्व रहा है। आप सोचिए कि उसका मुखिया की डेथ हो गई, या आप सोचिए कि उस पार्टी के मुखिया की स्थिति कमजोर हो गई, तो आप सभी जानते हैं कि उस पार्टी के स्थान दूसरी पार्टी ले लेती है। तो इसी तरह से आप देखिए जब कोई राजा कमजोर पड़ जाएगा, उसका साम्राज्य कमजोर पड़ जाएगा, तो आप देखते हैं कि दूसरा राजा वहां आक्रमण करके उसकी हत्या करके उससे वो छीन के एक नया साम्राज्य बना लेता है। तो आप देखेंगे कि इसमें शुंग वंश की स्थापना होती है।
और इसका शुंग वंश रहता है 185 से 75 ईसा पूर्व तक, यानी कि 185 से आप देखेंगे 75 बीसी तक इसका समय रहता है। इस वंश की अगर संस्थापक की बात करें तो पुष्यमित्र शुंग इस वंश का संस्थापक था। एक बात और आपको बता देता हूं, जब भी आप लोग किसी वंश के बारे में पढ़ते हैं तो उसका संस्थापक भी याद रखा करिएगा, उसके कौन-कौन से महानतम शासक हुए उनके बारे में याद रखा करिएगा, उनका अंतिम शासक कौन हुआ उस पर भी आप लोग एक सामान्य जानकारी याद रखा करिएगा। अगर आप लोग वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि इस तरह के क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। शुंग आप देखेंगे ब्राह्मण पुरोहित थे और जिन्होंने अशोक द्वारा यज्ञों पर यज्ञों पर रोक लगा दिए जाने के कारण पुरोहित कार्य त्याग कर यानी कि छोड़कर सैनिक वृत्ति को अपना लिया था। और पुष्यमित्र शुंग ने पश्चिमोत्तर से होते हुए होने वाले यवनों तथा मित्रों के आक्रमण को रोका। उसने देश में शांति व्यवस्था की स्थापना करके वैदिक धर्म एवं संस्कृति की पुनः स्थापना की और इसलिए इस काल को वैदिक प्रक्रिया या फिर आप देखें वैदिक धर्म का पुनर्जागरण काल भी कहते हैं। पुष्यमित्र शुंग के शासनकाल की पहली महत्वपूर्ण घटना विदर्भ के साथ युद्ध था और मौर्यों के पतन के बाद विदर्भ में यज्ञसेन ने स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर दिया था और यज्ञसेन को पराजित कर अधीनता स्वीकार करने के लिए बाध्य किया था। और 161 ईसा पूर्व में आप देखेंगे कलिंग नरेश खारवेल ने पुष्यमित्र शुंग को पराजित किया था। तो आप देखेंगे पुष्यमित्र शुंग पराजित हुआ, हुआ था कब? 161 बीसी में कलिंग नरेश खारवेल से। फिर आप देखेंगे पुष्यमित्र के समय में भारत के पश्चिमोत्तर क्षेत्र में यवनों के दो आक्रमण हुए। प्रथम का नेतृत्व किया था डेमिटियस ने और जबकि दूसरे का मिनांडर ने। यानी कि कहने का मतलब है कि भारत पर पुष्यमित्र शुंग के समय दो यवनों के आक्रमण होते हैं। एक प्रथम जो नेतृत्व प्रथम आक्रमण हुआ था उसका नेतृत्व करता था डेमिटियस और दूसरा जो आक्रमण हुआ था उसका नेतृत्व करता था मिनांडर। और इसकी जानकारी हमें किससे मिलती है? गार्गी संहिता से मिलती है। पुराणों के अनुसार शुंगों ने 112 वर्षों तक शासन किया जिसमें 10 राजा हुए। और इस वंश का नौवां शासक काशीपुत्र भागवत था जो भागवत धर्म अनुयायी था, यानी कि भागवत धर्म को मानने वाला था। इसके शासनकाल में यवन राजा एंटियाल किट्स का राजदूत हेलियोडोरस विदिशा दरबार में आया था और विदिशा में हेलियोडोरस ने वासुदेव के निमित्त प्रथम बिस्तर स्तंभ उत्कीर्ण कराकर अपने को वासुदेव घोषित किया था। विधि विदिशा का आप लोगों ने स्तंभ भी सुना होगा और ये हेलियोडोरस का ही है। शुंगकालीन शासक मौर्य साम्राज्य के द्वारा प्रदत्त भूभाग को बचाए रखने में थोड़े समय के लिए तो सफल रहे। अयोध्या, विदिशा, जलंधर, सियालकोट तथा बरार पर इनका आधिपत्य था। पाटलिपुत्र प्रमुख राजधानी बनी रही, जबकि द्वितीय राजधानी इनकी थी विदिशा थी। और शुंगकालीन समाज वर्णाश्रम धर्म पर आधारित था और तत्कालीन समय में शूद्रों की स्थिति अच्छी नहीं थी, समाज में स्त्रियों की स्थिति अच्छी थी। आप सभी जानते हैं कि जब ब्राह्मण होंगे, पुरोहित होंगे, तो वो आप सभी जानते हैं कि शूद्रों को किस स्थिति में रहेंगे, उनके शासनकाल में शूद्रों की क्या स्थिति रहेगी।
तो इनकी शूद्रों की स्थिति इस, इनके समय में खराब रहती है। कला एवं स्थापत्य की दृष्टि से शुंग काल एक नए युग का प्रतिनिधित्व करता है। पूर्व की काष्ठ वेदिकाओं के स्थान पर भव्य तोरण एवं प्रस्तर वेदिकाओं का निर्माण प्रारंभ हो गया इनके समय में। सौम्यता एवं नैसर्गिकता शुंगकालीन कला की विशेषताएं थी और कला एवं स्थापत्य दरबारी कला के रूप में अब असामान्य जन विषय हो गया। और शुंग कला के उत्कृष्ट नमूने भरहूत, बौद्ध गया, सांची के स्तूपों से भी मिलती है। इनके समय देखेंगे आप लोग। मूलतः इनका निर्माण तो अशोक काल में हुआ, लेकिन वेदिका में पाषाण का प्रयोग इसी काल की देन है। शुंग काल में आप देखेंगे सांची के स्तूप की लंबाई, जो सांची का स्तूप आप देखते हैं अशोक से जुड़ा हुआ है, इसकी अगर ऊंचाई की आप देखें तो ये हो जाती है, कितनी कर दी जाती है, 35 फीट से बढ़ाकर चौवन फीट कर दी जाती है। और इसका व्यास अगर आप देखें तो 70 फीट से बढ़ाकर 120 फीट कर दिया गया था। फिर आप देखेंगे कि शुंग वंश का पतन हो जाता है और शुंग वंश का जो अंतिम शासक था देवभूति, इसकी हत्या कर देता है वासुदेव, और वासुदेव इसकी हत्या करके एक नए वंश की स्थापना करता है और इसका नाम था कण्व वंश। और कण्व वंश की बात करें तो 73 से 27 ईसा पूर्व तक इनका समय रहता है। पुराणों के अनुसार कण्व वंश ने 45 वर्षों तक शासन किया और इस वंश के प्रमुख रूप से चार शासक हुए। इस वंश की स्थापना वासुदेव ने की थी और अंतिम शुंग शासक देवभूति की हत्या करके इन्होंने की थी। वासुदेव की आप देखेंगे बाद क्रमशः भूमिपुत्र नारायण सुशर्मा नामक बने शासक, और सुशर्मा इस वंश का अंतिम शासक था और जिसकी हत्या आप देखेंगे अमात्य सिंधु या सिमुक के द्वारा कर दी गई। और 27 ईसा पूर्व में सिमुक ने सुशर्मा की हत्या कर एक नवीन वंश आंध्र जातीय वंश या सातवाहन वंश की स्थापना की। यानी कि आप लोगों को देखने को मिलेगा एक वंश के एक वंश के अंतिम जो भी शासक रहता है उसका सेनापति ही उसकी हत्या कर देता है और नए नए वंश की स्थापना करता है। फिर उसके बाद देखेंगे आप लोग कि उसके भी अंतिम, उस वंश के भी अंतिम शासक की हत्या कौन कर देता है, उसी का सेनापति, और फिर नए वंश का एक तरह से आप देखिए कि उसका स्थापना करता है। यानी कि आप जो दूसरे को दे रहे हैं वो आपको भी मिल रहा है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि शुंगों ने जो पुष्यमित्र शुंग था, इसने आपने देखा होगा कि मौर्यों के, मौर्यों का अंतिम शासक जो था बेहदत्त, इसकी हत्या की। फिर आप देखेंगे शुंग वंश के अंतिम शासक की हत्या, देवभूति की हत्या कौन करता है, वासुदेव। फिर आप देखेंगे कि कण्व वंश की, कण्व वंश के अंतिम शासक की हत्या कौन करता है, सिमुक करता है, और सिमुक आंध्र सातवाहन वंश की स्थापना करते हैं। अगर आंध्र सातवाहन वंश के समय की बात करें तो ये 30 ईसा पूर्व से शुरू होता है और 250 एडी तक रहता है। याद रखिएगा 30 बीसी से शुरू होता है और 250 ईस्वी या एडी तक रहता है। और इस वंश के बारे में जानकारी के विभिन्न स्रोत हैं जिनसे हम लोग इस, इस समय के बारे में, इस वंश के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। मत्स्य पुराण, वायु पुराण, नांग, नागनिका का नासिक, अभिलेख और बलश्री की नासिक प्रशस्ति, अमरावती का बौद्ध स्तूप, गुडानर का बेहद कथा और सर्ववर्मन का, का, का तंत्र और मालव मालव शैली की मुद्राएं, हाल की गाथा, सप्तशती आदि। इन सभी से आप देखेंगे कि हम लोग सातवाहन वंश के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। पुराणों में सातवाहन वंश को आंध्र जातीय या फिर आंध्र भृत्य कहा गया है और इस वंश की स्थापना सिमुक ने की थी। इसकी राजधानी आप देखेंगे तो प्रतिष्ठान थी जो महाराष्ट्र में थी और सातवाहन वंश महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में था और सातवाहन वंश के शासकों को दक्षिणाधिपति तथा इनके द्वारा शासित प्रदेशों को दक्षिणापथ कहा जाता था। फिर आप देखेंगे इसमें सातकर्णी प्रथम आता है और इस वंश का यानी कि सातवाहन वंश का प्रथम योग्य शासक होता है सातकर्णी और इसकी रानी नागनिका के नाना घाट अभिलेख से पता चलता है कि पहली शताब्दी ईसा पूर्व में ब्राह्मणों और बौद्धों को भूमि अनुदान दी इसने और यह भूमिदान का पहला अभिलेख अभिलेखीय साक्ष्य है। यानी कि अब आप देखिए कि ब्राह्मणों को और बौद्धों को भूमि भी अनुदान में दी जाने लगी, ठीक है। और पुराणों में सातकर्णी प्रथम को कृष्ण का पुत्र कहा गया है और इसने दो अश्वमेघ करवाए, एक राजसूय यज्ञ भी करवाया था और इसने प्रतिष्ठान गोदावरी तट को अपनी राजधानी बनाए और इसने मालव शैली की गोल मुद्राएं तथा अपनी पत्नी के नाम की रजत मुद्राएं भी उत्कीर्ण करवाई थी। एक तरह से आप कह सकते हैं कि अपनी पत्नी को भी चाहता होगा। फिर आता है हाल, और यदि प्रारंभिक सातवाहन राजाओं में युद्ध में सातकर्णी प्रथम तो शांति में हाल महानतम था। और आप देखेंगे हाल ने गाथा सप्तशती नामक प्राकृत शाखा के एक मुक्तक काव्य की रचना की थी और उसकी राजभाषा में बेहद कथा की रचयिता गुणान्य और का, कातंत नामक संस्कृत व्याकरण के लेखक सरब बर्मन निवास करते थे। इन ग्रंथों के बारे में भी याद रखिएगा, इनके लेखकों के बारे में भी याद रखा करिएगा, कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है आपसे। फिर आप देखेंगे गौतमीपुत्र सातकर्णी आता है और इसका समय आप देखेंगे 106 से 103 ईस्वी तक रहता है। कब तक? 106 से लेकर 103 ईस्वी तक। और इस वंश का तेईसवां और सबसे महानतम शासक था गौतमीपुत्र सातकर्णी। इसी की सैनिक विजयों की जानकारी इनकी मां बलश्री के नासिक के प्रशस्ति से मिलती है। यानी कि देखिए यहाँ माफ करिएगा 130 होगा, 106 से 130, क्योंकि आप देखेंगे एडी यानी कि ईस्वी में थोड़ा कम होगा, ईस्वी में तो बढ़ती है ना, आप लोग देखते हैं जनसंख्या जैसे 100 से 120 इस तरह से बढ़ती जाएगी। अगर बीसी में आप लोग देखते थे तो आपने देखा होगा कि घटती थी, तो इसमें 106 से लेकर 130 ईस्वी तक होगा। और इसकी मां बलश्री की नासिक प्रशस्ति से मिलती और इसने इसने अपने को एकमात्र ब्राह्मण का शकों को हराया और क्षत्रियों के दर्प को चूर किया। जुग जुगल थम्बी मिदभान नासिक से नहपान की भारी संख्या में चांदी की मुद्राएं मिली और उन पर सातवाहन शासकों द्वारा पुनः पुनः ढालने के संकेत भी छह रात वंश के शासक नहपान पर उनकी विजय के संकेत में मिले। इसने बौद्ध संघ को अजिकालिकीय और तथा काले की भिक्षु संघ को कर्जक नामक ग्राम दान दिए थे, यानी कि गांव दान दिए थे। उसने राजराज और विंध्य नरेश की उपाधि धारण की थी। इसका साम्राज्य मालवा से लेकर आप देखेंगे कर्नाटक तक फैला हुआ था। फिर आप देखेंगे इसी में एक शासक और हुआ, वशिष्ठीपुत्र पुलगा पुल मावी, ठीक है। इसका समय रहता है 130 से एक सौ चौवन ईस्वी तक, एडी तक। गौतमीपुत्र सातकर्णी को का पुत्र इसके इसने ही संभवतः आंध्र प्रदेश पर विजय पाई। अमरावती से प्राप्त एक लेख के अनुसार इसके समय में ही अमरावती के बौद्ध स्तूप के चारों ओर वेष्टिनी का निर्माण कर स्तूप की संवर्धित किया गया था और इसका विवाह रुद्रदामन सक्की पुत्री से किया गया था और इसे दक्षिणापथेश्वर भी कहते हैं आप लोग। और पुराणों में इसका नाम पुलोमा मिलता है, तो इसके नाम भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे यज्ञ श्री सातकर्णी आता है। सातवाहन वंश का अंतिम महत्वपूर्ण शासक था। इसने शकों द्वारा जीते गए अपने भूभाग पर पुनः अधिकार कर लिया था और यज्ञ श्री सातकर्णी व्यापार एवं जल यात्रा का प्रेमी था और इसके सिक्कों पर जहाज के चित्र बने हुए हैं। और इससे क्या रहता है कि इन सिक्कों से मालूम चलता है कि मान लेते हैं हम लोग कि ये बड़ा जल यात्रा का प्रेमी रहा होगा, तभी जहाज के चित्र बने हुए। सातवाहन शक्ति का शक्ति का तीन सदियों यानी कि 300 वर्षों तक निरंतर उत्कर्ष होता रहा और इतने दीर्घकाल तक भारतीय इतिहास के किसी भी अन्य राजवंश ने अबाध रूप से शासन नहीं किया। फिर आप देखेंगे विदेशी आक्रमण होते हैं भारत पर। सबसे पहले आप देखेंगे भारतीय यूनानी इंडो ग्रीक का आक्रमण होता है। मौर्योत्तर काल में मौर्योत्तर काल की सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक घटना बैक्टीरिया अफगानिस्तान की यवनों का भारत पर आक्रमण था और लगभग 250 ईसा पूर्व में बैक्टीरिया के गवर्नर डियोडोटस और पार्थिया के गवर्नर एक्सस ने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया था और बैक्टीरिया के दूसरे राजा डियोडोटस द्वितीय ने अपने देश को सेल्यूकस के साम्राज्य से पूर्णतः अलग कर दिया और सबसे पहला यवन आक्रमणकारी डेमिटियस पिथम 220 से लेकर आप देखेंगे 175 ईसा पूर्व था और ईसा पूर्व एक सौ तिरासी के लगभग उसने पंजाब का एक बड़ा भाग भी जीत लिया था, हमारा भारत का। और साखल को इसने अपनी राजधानी बनाया था और डेमिटियस ने भारतीय राजाओं की उपाधि धारण की और यूनानी तथा खरोष्टी दोनों लिपियों में सिक्के भी चलाए थे। और फिर आप देखेंगे इस समय बैक्टीरिया में यूके टाइट टाइडस की अध्यक्षता में विद्रोह हुआ और डेमिटियस को बैक्टीरिया से हाथ धोना पड़ा और यूके टाइड्रस भी भारत की तरफ बढ़ा और कुछ भागों को जीतकर उसने तक्षशिला को अपनी राजधानी बनाया। इस प्रकार भारत में यवन साम्राज्य दो कुलों में बट जाता है, एक तो डेमेटियस और एक आप देखेंगे यूके टाइड्रस वंश। डेमेटियस अगर हम वंश की बात करें, डेमेटियस वंश की, तो इस वंश का सबसे प्रतापी शासक होता है मिनांडर। और मिनांडर के बारे में आप लोगों ने सुना होगा।
इसने भारत यूनानी सत्ता को स्थायित्व प्रदान की और इसने राजधानी साकल सियालकोट सियालकोट शिक्षा का प्रमुख केंद्र बनाया था। मिनांडर बौद्ध साहित्य, मिनांडर बौद्ध साहित्य में आप देखेंगे तो इसने बौद्ध साहित्य में मिलिंद के नाम से प्रसिद्ध है और संभवतः नागसेन ने इस बौद्ध धर्म में दीक्षा दी थी इसे। और प्रसिद्ध ग्रंथ मिलिंद पन्हो में बौद्ध भिक्षु नागसेन और मिनांडर की बेहद वार्ता संकलित है। और इसने गंगा यमुना द्वाप पर भी आक्रमण किया और पेरिप्लस के अनुसार मिनांडर ने के सिक्के भड़ौच के बाजारों में खूब चलते थे। हाल ही में कौशाम्बी के पास रेह से उसका एक अभिलेख भी प्राप्त हुआ है मिनांडर का। फिर आप देखेंगे शक राजवंश की बात करें तो यूनानियों के बाद मध्य एशिया के शकों ने भारत पर आक्रमण किया। उन्होंने यूनानियों से अधिक भाग पर कब्जा कर लिया था भारत के। और शकों की कुल पांच शाखाएं थीं। उनकी एक शाखा अफगानिस्तान में बस गई और भारत में वे मुख्यतः दो शाखाओं में विभाजित थे। प्रथम उत्तरी क्षत्रप कहलाते थे जो तक्षशिला और मथुरा में थे, और दूसरी पश्चिमी क्षत्रप कहलाते थे जो आप देखेंगे नासिक और उज्जैन में थे। तक्षशिला के शकों का प्रथम शासक था माठस, क्या माउस, ठीक है। और आप देखेंगे माउस, और ये 20 ईसा पूर्व से 22 ईस्वी तक रहा। इस वंश के कुछ अन्य शासक थे एजेज और एजेलिस, एजेलीसेज है। और मथुरा के शक पहले मालवा क्षेत्र में रहते थे और जिन्हें संतावन ईसा पूर्व में विक्रमादित्य नामक शासक ने पराजित किया था और जिससे वे भागकर मथुरा आ गए थे। इन्हें विक्रमादित्य के नाम पर एक नवीन संवत विक्रम संवत या मालव संवत की भी नींव पड़ी थी। और मथुरा का प्रथम शासक राजोल या राजउल था और राजोल के बाद उसका पुत्र सोडास था राजा हुआ। नासिक के शक क्षत्रपों में दो प्रसिद्ध शासक भूमक और नहपान थे। वे अपने आप को छह रात क्षत्रप कहते थे और इसमें सबसे प्रसिद्ध शक शासक था नहपान। और नहपान की अगर हम लोग बात करें तो 119 ईस्वी से 124 ईस्वी तक रहता है एडी तक। और नहपान के राज्य में काठियावाड़, दक्षिणी गुजरात, पश्चिमी मालवा, उत्तरी कोंकण, पूना, ये सभी क्षेत्र इसके शामिल थे। उसने महाराष्ट्र के एक बड़े भूभाग को सातवाहन राजाओं से छीना था। पेरिप्लस के अनुसार उसकी राजधानी मिन मिनगर यानी कि भड़ौच और उज्जैन के बीच थी। सातवाहन शासक गौतमीपुत्र सातकर्णी ने उसे पराजित किया था और जुगल थम्बी से प्राप्त नहपान के बहुसंख्यक सिक्के गौतमीपुत्र सातकर्णी द्वारा पुनः अंकित किए गए। नहपान का दमाद सातवाहन शासक ऋषभ दत्त या ऊषा ऊसाव दत्त था। फिर आप देखेंगे मालवा तथा उज्जैन के शक शासकों में सबसे प्रसिद्ध रुद्रदामन था, जबकि पहला स्वतंत्र शासक चष्टन था। और रुद्रदामन का अभिलेख आप लोगों ने सुना होगा, जूनागढ़ अभिलेख। रुद्रदामन के विषय में जानकारी प्रमुख स्रोत इसका जूनागढ़ अभिलेख है, 150 ईस्वी के आसपास का। इस अभिलेख से पता चलता है कि इस समय यहाँ का राज्यपाल सुविशाख था, जिसने सुदर्शन झील के बांध का पुनर्निर्माण करवाया था। रुद्रदामन व्याकरण, राजनीति, संगीत, तर्कशास्त्र का पंडित था। अब समझिए विभिन्न क्षेत्रों में आप देखिए महारत हासिल किए हुए था। मालवा के शकों में अंतिम शक शासक रुद्र सिंह द्वितीय था और जिसे गुप्त शासक चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने मारकर पहली बार मालवा क्षेत्र में ब्राह्य शैली के चांदी के सिक्के चलवाए थे। तो ये भी याद रखिए, ये महत्वपूर्ण तथ्य है कुछ। जूनागढ़ अभिलेख में सबसे पहला विशुद्ध संस्कृत भाषा का अभिलेख था जूनागढ़ अभिलेख, ये रुद्रदामन से जुड़ा हुआ था। रुद्रदामन ने समकालीन सातवाहन राजा वशिष्ठीपुत्र पुलमावी को दो बार पराजित किया था, परंतु निकट संबंधी होने के कारण छोड़ दिया था। यानी कि एक तरह से आप सोचिए इसका बड़ा खास था, इसलिए इसने इसे छोड़ दिया था। फिर आप देखेंगे यूके टाइडर्स वंश, इसकी राजधानी तक्षशिला थी और इस वंश का सबसे प्रतापी शासक हुआ एंटीयालकीड्स और इसने शुंग शासक भागवत भागवत के विदिशा स्थित दरबार में एक राजदूत हेलियोडोरस को भेजा था, जिसने विदिशा में एक गरुड़ स्तंभ स्थापित किया था और उस पर वासुदेव का नाम अंकित करवाया था। इससे पता चलता है कि हेलियोडोरस ने स्वयं भागवत धर्म ग्रहण किया था, अपनाया था। और एक क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है आपसे, विदिशा में जो गरुड़ स्तंभ है किससे संबंधित है? हेलियोडोरस से। सर्वप्रथम सिक्कों पर राजाओं के नाम और तिथियों का तिथियाँ उत्कीर्ण करने का श्रेय भी इंडो ग्रीक शासकों को जाता है। ये भी कई बार क्वेश्चंस बन जाता है कि सबसे पहले सिक्कों पर राजाओं के नाम और तिथियों तिथियाँ उत्कीर्ण करने का श्रेय किनके किनको जाता है? तो इंडो ग्रीक शासकों को। सर्वप्रथम इंडो ग्रीक शासकों ने ही लेख वाले सिक्के जारी किए थे। मिनांडर ने कांस्य की मुद्राओं पर धर्मचक्र का चिन्ह मिलता है। भारत पर यवनों का आक्रमण पुष्यमित्र शुंग के समय हुआ, जिसका उल्लेख गार्गी संहिता और मालवीय विकाग्नि मित्र में मिलता है आपको। फिर आप देखेंगे हिंद पार्थियन या पहलव पहलव शासकों का एक तरह से आक्रमण होता है भारत पर। पश्चिमोत्तर भारत में शकों के आधिपत्य के बाद पार्थियाई लोगों का आधिपत्य स्थापित हुआ और पार्थियाई लोगों का मूल निवास स्थान ईरान था। क्या था? ईरान था। भारतीय स्रोतों से इन्हें पलह पहलव कहा जाता है और प्राचीन भारतीय संस्कृत ग्रंथों में इन दोनों जनों शक और पहलव का एक साथ उल्लेख मिलता है। वस्तुतः इन दोनों ने इस देश पर कुछ समय तक समान रूप से शासन किया था। फिर आप देखेंगे पहलव वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शक्तिशाली शासक हुआ गोंदोफर्नीस। इसका समय रहता है दो बीस से लेकर इकतालीस ईस्वी तक। और खरोष्टी लिपि में उत्कीर्ण तख्ते वही अभिलेख में इसे मृदु हनुवर कहा जाता है, कहा गया है। फारसी में उसका नाम बिंदफर्ण था और जिसका अर्थ होता है यश विजयी। और गोंदोफर्नीस के शासनकाल में सेंट थॉमस ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए भारत आया था। सेंट थॉमस, इसकी राजधानी अगर बात करें तो तक्षशिला थी। पार्थियन राजाओं के सिक्कों पर धर्मीय धार्मिक उपाधि मिलती है। उन्होंने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। पहला वंश का वास्तविक संस्थापक मिथ्रिडेटस प्रथम था। और भारत में पहला पार्थियन शासक आप देखेंगे माउस था। इस साम्राज्य का अंत कुषाणों के द्वारा किया गया। किनके द्वारा? कुषाणों के द्वारा किया गया। फिर आप देखते हैं कि कुषाण वंश आ जाता है। तो कुषाण वंश मध्य एशिया में पश्चिम चीन के युवती जाति के थे, हमारे पड़ोसी ही थे। लगभग एक सौ पैंसठ ईसा पूर्व में इसके पड़ोसी कबीले हैनतु ने यू, यूचियो के नेता को मारकर उन्होंने पश्चिमी चीन का क्षेत्र छोड़ने को बाध्य कर दिया था और इस क्षेत्र में यह कबीला दो शाखाओं में विभक्त हो गया था। एक आप देखेंगे कनिष्ठ यूची जो तिब्बत की ओर चले गए थे और एक थे आपके ज्येष्ठ यूची जो पश्चिम की ओर बढ़े और उन्होंने बैक्टीरिया, पार्थिया आदि के शासकों को पराजित किया था। फिर आप देखेंगे भारत में सर्वप्रथम कुजुल कडफिसेस नामक कुषाण शासक ने आक्रमण कर पश्चिमोत्तर प्रदेश पर अधिकार कर लिया था। तो भारत में सबसे पहले कुषाण वंश का कि किसने, कौन से शासक ने आक्रमण किया था भारत पर? इसका नाम था कुजुल कडफिसेस और उन्होंने केवल तांबे के सिक्के चलवाए थे। कुजुल कडफिसेस ने के प्रारंभिक सिक्कों के मुख्य भाग पर यूनानी राजा हर्मियस की आकृति है और पृष्ठ भाग पर अब उसकी अपनी, और इसका अर्थ है कि वह पहले यूनानी राजा हर्मियस के अधीन था और बाद में खुद हो गया, स्वतंत्र हो गया। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आता है इस, इसी में आप देखेंगे विम कडफिसस और कुजल कडफिसस की मृत्यु के बाद विम कडफिसस गद्दी पर बैठता है और चीनी ग्रंथ हाउ हाउन सु से पता चलता है, जानकारी मिलती है कि उसने तेयन चू की विजय की और वहां एक सेनापति को शासन करने के लिए नियुक्त किया था। तेयन चू का समीकरण सिंधु द्वारा सिंचित पंजाब क्षेत्र से किया जाता था और इस प्रकार इसने तक्षशिला और पंजाब क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था और यह भारत की कुषाण शक्ति का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। उसने सोने और तांबे के सिक्के भी चलवाए थे। उसने सिक्कों पर एक यूना, एक और यूनानी लिपि और दूसरी ओर खरोष्ठी लिपि और उसके सिक्कों पर आप देखेंगे शिव की आकृति, नंदी बैल, त्रिशूल आदि अंकित मिलते हैं और उसके शिव धर्म में, शैव धर्म में आस्था को व्यक्त करता है। उसने महेश्वर की उपाधि भी धारण की थी। किसकी? महेश्वर की उपाधि भी धारण की हुई थी। फिर आप लोगों ने कनिष्क के बारे में सुना होगा और ऐसा माना जाता है कि इसका समय अठहत्तर ईस्वी माना जाता है और यह इस वंश का महानतम शासक था। इसकी राजधानी पुरुषपुर या फिर पेशावर थी और मथुरा भी थी। ठीक है, कनिष्क के राज्य राज्यारोहण की तिथि अठहत्तर ईस्वी भारत में शक संवत का सूचक है। आज भी आप देखते हैं कि जो भारत सरकार है हमारी, ये इसका प्रयोग में लाई लाती है। आप लोगों ने सब संवत सुना है ना, ना उसी की बात हो रही है।
हैनसांग के विवरण की अगर हम लोग बातें वो और चीन ग्रंथों से प्रकट होता है कि गंधार कनिष्क के अधीन था, यानी कि जो गंधार था ये कनिष्क के क्षेत्र में था। कश्मीर पर अधिकार की पुष्टि राजतरंगिणी से प्रकट होती है। किसने आप देखेंगे कश्मीर पर भी अधिकार किया हुआ था। सुई बिहार लेख से सिंध पर और मणिक्याल अभिलेख से पंजाब पर कनिष्क का अधिकार की जानकारी मिलती है एक तरह से। और इसके समय कश्मीर में कुंडलवन में वसुमित्र की अध्यक्षता में चौथी बौद्ध संगीति हुई थी। तो ऐसी इसी के समय कनिष्क के समय ही आपकी चौथी बौद्ध संगीति हुई थी। किसकी अध्यक्षता में? वसु वसुमित्र की। और इस संगी संगीति में संगीति में बौद्ध ग्रंथों के ऊपर टीकाएं लिखी गई थी जो विभाषा शास्त्र कहलाती हैं। कनिष्क ने कश्मीर को जीतकर वहां कनिष्कपुर नामक नगर भी बसाया था। उसने कासगर, यारकंद व खोतान पर भी विजय प्राप्त की थी। कनिष्क कनिष्क ने पेशावर में एक स्तूप और विहार का निर्माण भी करवाया था, जिसमें बुद्ध के अस्थि अवशेषों को प्रतिष्ठित कराया। खुदाई में इस स्तूप में से बुद्ध, इंद्र, ब्रह्मा और कनिष्क की मूर्तियां भी मिली हुई हैं। तो ये भी महान था, समझ रहे हैं। महास्थान बोगरा में पाई गई सोने की मुद्रा पर कनिष्क की एक खड़ी मूर्ति अंकित है और मथुरा में कनिष्क की एक प्रतिमा भी मिली हुई है और इसमें उसे घुटनों तक चोंगा और पैरों में जूते पहने हुए दिखाई दिखाया गया है। कनिष्क ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण करके वहां से प्रसिद्ध विद्वान अश्वघोष, बुद्ध का भिक्षापात्र और एक अनोखा कुक्कुट प्राप्त किया था। और कनिष्क द्वारा जारी किए गए तांबे के सिक्कर पर सिक्के पर उसे बलि वेदी पर बलि करते हुए दिखाई दिखाया गया है। कनिष्क के दरबार में पार्श्व, वसुमित्र, अश्वघोष जैसे बौद्ध दार्शनिक, नागार्जुन जैसे विद्वान और चरक जैसे चिकित्सक विद्वान रहते थे। और बौद्ध धर्म की महायान शाखा का अभ्युदय और प्रचार कनिष्क के समय ही हुआ। फिर आप देखेंगे आता है हुविष्क। कौन आता है? हुविष्क। कनिष्क के बाद वासिष्क पुत्र शासक हुआ। इसके पश्चात आप देखेंगे हुविष्क शासक शासक हुआ। और इसके समय में कुषाण सत्ता का केंद्र पेशावर से हटकर मथुरा पहुंचा था। और हुविष्क के सिक्कों पर शिव, स्कंद और विष्णु आदि देवताओं की आकृतियां भी उत्कीर्ण मिलती हैं। और इसने कश्मीर में हुविष्क नगर नामक नगर भी बसाया हुआ था। और इसके चतुर्भुजी विष्णु के सिक्के भी प्राप्त हुए हैं। किसके? हुविष्क के। ठीक है। फिर आप देखेंगे वासुदेव आता है। यह कनिष्क कुल का अंतिम महान सम्राट था और यह भी विष्णु और शिव का उपासक था, यानी कि विष्णु और शिव को मानता था। इसके समय में उत्तर पश्चिम का बहुत बड़ा भाग कुषाणों के हाथों से निकल गया था और उसके उत्तराधिकारी कमजोर थे और ईरान में ससानियन वंश और पूर्व में नांग भर से वंश के उदय से उदय ने कुषाणों के पतन में योगदान भी किया। इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट भी हैं। कुषाणों ने सर्वप्रथम भारत में शुद्ध स्वर्ण मुद्राएं निर्मित कराई थी और छोटे छोटे व्यापार के लिए तांबे और चांदी की मुद्राएं भी चलाई थी, ये भी याद रखिएगा। कुषाण शासकों में बिम कडफिसस, शैव कनिष्क, हुविष्क ये बौद्ध और वासुदेव शैव या वैष्णव को मानने वाले थे। कनिष्क के समय भारत में दो नवीन कला शैलियों का जन्म हुआ था, जिसे गंधार एवं मथुरा कला शैली कहते हैं आप लोग। कुषाण ने प्रांतों में द्वैत शासकत्व की विचित्र प्रणाली का प्रचलन किया था। कुषाण शासकों को देवपुत्र भी कहा जाता है। यह उपाधि कुषाणों ने चीनियों से ली थी। शकों और कुषाणों ने भारत में पहली बार बेहतर घुड़सवार सेना तैयार की थी, घोड़े वाली सेना। मैंने उत्तर को छोड़कर शेष तीन क्षेत्र को जीत लिया, ये किसने कहा था? कनिष्क ने कहा था। ठीक है। फिर अगर हम लोग मौर्योत्तर प्रशासन की बात करें कि इनके शासन में प्रशासन किस तरह से रहा है, तो मौर्योत्तर काल में काल राजनीतिक विसंखला का युग था और मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद क्षेत्रीय छोटे छोटे राज्यों का उदय हुआ और सातवाहन और कुषाणों ने यद्यपि बड़े राज्य या साम्राज्य स्थापित किए, परंतु केंद्रीकरण की प्रवृत्ति इस समय विद्यमान नहीं थी। इसका प्रभाव प्रशासनिक व्यवस्था पर भी पड़ा। मौर्योत्तर युग में राजतंत्रात्मक एवं गणतंत्रात्मक दोनों प्रकार के राज्यों का उल्लेख मिलता है। यानी कि आप देखिए कि गण राज्यतंत्रात्मक यानी कि राजा के बाद उसी का पुत्र, और गणतंत्रात्मक का मतलब मान लेते हैं कि यानी कि चुनाव होता था, यानी कि सबकी सहमति के बाद वो राजा बनता था। पंजाब और राजस्थान में मालव योद्धे और अर्जुनायन कुनिंद जैसे गणराज्य थे। उनकी प्रशासनिक व्यवस्था पहले से चली आ रही गणतंत्रात्मक व्यवस्था पर ही चलती थी। कुछ गढ़ मिलकर अपना संघ भी बना लेते थे। गढ़ प्रमुख गणों के प्रधान होते थे और उनका पद वंशानुगत ना होकर निर्वाचन पर आधारित था, चुनाव पर आधारित था। केंद्रीय सभा की गढ़ों के प्रशासन में प्रमुख भूमिका रहती थी। पहले एक गढ़ों की तुलना में इस समय गढ़ अधिक गण अधिक शक्तिशाली थे और इन गढ़ों ने विदेशी सत्ता शक कुषाण के उन्मूलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। गढ़ों ने अपने सिक्कों भी सिक्के भी जारी किए और उनकी शक्ति का परिचारक किए। मौर्योत्तर काल में आप देखेंगे राजतंत्रात्मक व्यवस्था अधिक व्यापक तौर पर प्रचलित थी। शुंग, सातवाहन, हिंद, यूनानी, शक, कुषाण, सुदूर दक्षिण के राज्य चेर, चोल, पांड सभी राजतंत्रात्मक व्यवस्था के पोषक थे। यानी कि आप देखिए राजा के बाद उसी के परिवार का कोई मेंबर शासक बन जाता था राजा। लेकिन इस समय राजतंत्र मौर्यों द्वारा स्थापित राजतंत्र से भिन्न था। सत्ता का विकेंद्रीकरण और राजस्व में राज राजत्व में देवी गुणों का समावेश इस समय राजतंत्र की प्रमुख विशेषता बन गई थी। इस काल के राजा सिद्धांतता तो पहले जैसे ही शक्तिशाली और शासन का केंद्र बने रहे, परंतु व्यवहार में उनकी स्थिति कमजोर पड़ी। उन्हें राजकुल के व्यक्तियों और अपने अधीनस्थों को प्रशासन में भागीदार बनाना पड़ता था और शुंगों के अधीन राजा शुंगों के अधीन राजा आप देखें तो ये पुत्रों को, शुंगों के अधीन राजा के पुत्रों को प्रशासन में महत्वपूर्ण अधिकार दिए गए थे। और वायु पुराण के अनुसार अगर हम देखें तो पुष्यमित्र ने अपना राज्य अपने आठ पुत्रों में विभक्त कर दिया था, जो राजा के प्रतिनिधि के रूप में विभिन्न भागों पर शासन करते थे। यानी कि कहने का मतलब है कि आप देखिए, आज के समय में आपने देखा होगा, एक पिता के बाद पिता के पास जो संपत्ति होती है उसके जितने भी बेटे होते हैं उनमें सब में बराबर बांट देते हैं, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं होता है कि एक को पूरी संपत्ति दे दी जाती है, समझ रहे हैं आप लोग। तो आप देखेंगे कि शासन करते युवराज को प्रशासन में महत्वपूर्ण स्थान दिया गया। शकों ने भी भारत में दो राज्य या फिर आप देखिए यो राज्य शासन प्रणाली की स्थापना की। इस प्रकार वकाट वाकाटक शासक अपने पुत्रों और संबंधियों को शासन में महत्वपूर्ण स्थान देते थे। चोल, चेर, पांडव राज्य में एक प्रकार के कुछ संघ थे। मौर्योत्तर काल में राजत्व में देवी गुणों के समावेश पर बल दिया गया। इसका प्रमुख कारण शासन में विकेंद्रीकरण की प्रवृत्ति पर नियंत्रण स्थापित करना था। सातवाहन, शकों, पल्लवों, कुषाणों सभी ने राजत्व में देवी गुणों का समावेश किया। पहले राजाओं ने देवताओं की तुलना राजाओं से देवताओं की तुलना की जाती थी, परंतु अब राजाओं की तुलना देवताओं से की जाने लगी थी। सातवाहन शासकों ने अपनी तुलना राम, भीम, केशव, अर्जुन इत्यादि देवताओं से की और कुषाण शासकों ने गौरवपूर्ण उपाधियाँ धारण की। उन लोगों ने चीनी सम्राट के समान देवपुत्र की उपाधि धारण की और इतना ही नहीं, कुषाणों ने रोमन सम्राटों के समान मृत राजाओं की भी पूजा आरंभ की। उनकी मूर्तियाँ बनवाकर उन्हें देवकुल में स्थापित कर राजा से देवता सादृश बनाने का प्रयास भी किया। आज भी आप देखते हैं कि हमारे जो महापुरुष रहे हैं, हम लोग भी तो उनकी पूजा करते हैं, तो इन्होंने भी उस समय कर दी। मथुरा से प्राप्त देवतुल्य और कनिष्क की भव्य मूर्ति इसका उदाहरण है। कुषाणों ने अपने सिक्कों पर अपने चित्रों की को प्रजामंडलों, बादलों अथवा लपटों से विभूषित करवाया और इसका उद्देश्य राजा को देवी शक्ति के रूप में प्रस्तुत करना था और जिससे उसे अपनी प्रजा और स्थानीय अधीनस्थ शासकों का समर्थन और सहयोग मिल सके। किंतु सच्चाई यह है कि इसके बावजूद इस काल में राजा की शक्ति कमजोर बनी रही, कमजोर हुई। एक बात मैं उदाहरण देता हूं, आपने देखा होगा कि आज भी कई ऐसे संत मिल जाएँगे आप लोगों को जो अपने आप को ऐसे बताते रहते हैं कि हमें भगवान के द्वारा भेजा गया या भगवान ने हमें शक्ति दी हुई है। वो आप देखते हैं कि जनता को भ्रमित करते रहते हैं और उन्हें के पास आप देखते होंगे भीड़ भी लगती रहती है। समझ रहे हैं आप लोग? कई इस तरह के आपने देखा है संत जेल में भी डले हुए हैं, जो कितने आप देखिए पाखंडी रहे हैं और जनता उन्हें चाहती थी, वो अपने जादू टोना जो भी रहते थे उसे आप देखिए कि जनता को भ्रमित करते रहते थे। कई इस तरह के आपको देखने को मिल जाएँगे। केंद्रीकरण के तत्वों के क्षीण होने तथा केंद्रीय विकेंद्रीकरण की प्रवृत्ति के उदय का मुख्य कारण था राज्यों के अंतर्गत अर्ध स्वतंत्र या स्वायत्त शासित इकाइयों का उदय होना। शकों, सातवाहनों और कुषाणों ने जिन राज्य की स्थापना की उसमें स्थानीय तत्वों को महत्व प्रदान किया गया। शक कुषाणों की उपाधियाँ जैसे महाराज, राजाधिराज, सहानु, सहानुशाही इत्यादि उपाधियों से यह स्पष्ट होता है कि उनके अधीन अनेक छोटे छोटे प्रशासनिक स्वायत्तता प्राप्त शासक थे। सातवाहनों के अधीन भी अधीनस्थ शासक थे जैसे इक्ष्वाकु। इन स्वायत्त शासित इकाइयों के उदय से उदय ने केंद्रीय सत्ता को कमजोर कर दिया और केंद्रीय सत्ता की कमजोरी का महत्वपूर्ण कारण था भूमि अनुदान की प्रथा। किस तरह की? भूमि अनुदान की। और यद्यपि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में भी ब्राह्मणों को जमीन दान देने का उल्लेख मिलता है, परंतु अभिलेखों में पहली बार भूमि दान का प्रमाण सातवाहन अभिलेखों से मिलता है। सातवाहनों ने ब्राह्मणों एवं बौद्धों को धार्मिक कार्यों के लिए भूमि अनुदान देने की प्रथा चलाई थी। धार्मिक कर्मियों को आरंभ में करमुक्त भूमि दान में दी गई, परंतु कालांतर में आप देखेंगे दान ग्रहण करने वाले व्यक्तियों को अपने क्षेत्र में पूर्ण स्वतंत्रता दी गई। दान दिए गए क्षेत्रों में राज्य अधिकारियों एवं पुलिस कर्मियों का प्रवेश वर्जित कर दिया गया। दान में दी गई भूमि पर दान ग्रहीता का वंशानुगत अधिकार भी स्थापित हो गया। इस प्रक्रिया के कारण ही अनेक स्वायत्तता प्राप्त इकाइयों का भी उदय हुआ इस समय। शक सातवाहनों और कुषाण काल में प्रशासन के क्षेत्र में कुछ नए तत्व भी प्रकट हुए। सातवाहन प्रशासन में मातृ सत्तात्मक तत्व अधिक प्रबल था, यानी कि आप समझ रहे हैं माताओं को, महिलाओं को कुछ ज्यादा ही इस समय आप देखिए उन्हें तहजीब देने दी जाने लगी। और पितृ सत्तात्मक सुनते रहते हैं आप लोग, पिता के बाद पुत्र, समझ रहे हैं आप लोग। सातवाहन राजा अपने नाम के साथ अपनी माता का नाम भी रखते थे, जैसे गौतमी पुत्र सातकर्णी, वशिष्ठी पुत्र पुलवामी मामी आदि। राज्याधिकारियों और सामंतों की पत्नियां भी अपने पति का पति का प्रकाशकीय पदनाम धारण करती थीं, जैसे महासेन पत्नी। शक शासकों की रानियों ने भी अग्र अग्रमहिषी या महादेवी जैसी गौरवपूर्ण उपाधियां भी धारण की। उत्तर भारत में प्रशासनिक मामलों में मातृ सत्तात्मक तत्व को बल नहीं मिला, लेकिन सातवाहनों के समान कुछ शासकों ने भी संभवतः अपनी अपने साथ अपनी माता का नाम भी रखना प्रारंभ किया। कौशाम्बी के कुछ माघ शासकों के नाम सातवाहन परंपरा के अनुकूल थे, जैसे वशिष्ठी पुत्र भीमसेन, को, कोटसी पुत्र महा महाराज पोटसीरी। समझ रहे हैं, अपनी माता का नाम अपने साथ जोड़ना एक तरह से। और इसी प्रकार वाकाटक प्रशासन में रानियां भी कभी-कभी प्रशासन में प्रमुख भूमिका निभाती थी। वाकाटक नरेश रुद्रदेन रुद्रसेन द्वितीय की मृत्यु के पश्चात उसकी पत्नी प्रभावती गुप्त ने करीब 20 वर्षों तक राज्य की संरक्षिका का संरक्षिका के रूप में शासन किया। सातवाहनों और वाकाटकों की रानियों ने अपने अभिलेख भी खुदवाए। तो आप कह सकते हैं कि महिलाओं की स्थिति कुल मिला के अच्छी थी। इस युग में प्रांतीय और स्थानीय शासन का विकास हुआ। सभी राज्य प्रांतों विभिन्न प्रशासनिक इकाइयों में विभक्त थे। दक्षिण में ग्राम प्रशासनिक इकाइयां इकाइयों में विभक्त थे। दक्षिण में ग्राम प्रशासन पर विशेष बल दिया गया। नगर सभा, ग्राम सभा, निगम इत्यादि स्थानीय स्वशासन में विशेष भूमिका निभाते थे। शक कुषाणों ने छत्र क्षत्रप्रिय पीए शासन प्रणाली चलाई। इस प्रकार मौर्योत्तर युग में प्रशासकीय व्यवस्था मौर्यों की प्रशासनिक व्यवस्था से भिन्न थी, यानी कि अलग थी। फिर आप देखेंगे सामाजिक प्रथा, मौर्योत्तर काल की सामाजिक प्रथा।
तो मौर्योत्तर युगीन सामाजिक व्यवस्था का मूल आधार परंपरागत वर्ण व्यवस्था और जाति व्यवस्था बनी, परंतु विभिन्न वर्णों की स्थिति में कुछ परिवर्तन भी दृष्टिगोचर होते हैं। इस समय राजनीतिक और आर्थिक परिवर्तन में वर्ण व्यवस्था के लिए एक प्रकार का संकट उत्पन्न कर दिया और जिसका समाधान मनुस्मृति में किया गया। आज भी आप देखिए कि मनुस्मृति का काफी विरोध करते रहते हैं कई लोग। शुंग कण्व ने तथा सातवाहनों शासकों ने ब्राह्मणों की सामाजिक और राजनीतिक प्रतिष्ठा पुनर्स्थापित की और इस पुनर्स्थापना में वैदिक या ब्राह्मण धर्म को भूमिका थी और यज्ञ और बलि की प्रथा पुनः आरंभ हो गई, जिसमें ब्राह्मणों को समाज का सर्वशक्तिशाली वर्ग बना दिया गया। मनुस्मृति ये आप देखेंगे 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी की रचना ऐसे युग में हुई जिसमें वैदिक धर्म के अनुरूप समाज में ब्राह्मण श्रेष्ठता और वर्ण व्यवस्था की दृढ़ता स्थापित की गई। यानी कि आप देखिए कि इसी में आप देखिए भेदभाव एक तरह से लोग मानते हैं। और आपने देखा होगा कि भीमराव अंबेडकर साहब जो हमारे कानून मंत्री थे पहले, उन्होंने इसका विरोध किया था, इसे जलाया था, क्योंकि आप देखिए कि निचली जाति को इसमें भेदभाव करना सिखाया गया, ठीक है। और ब्राह्मण पुरोहितों को बड़ी मात्रा में दान दक्षिणा मिलने लगी। और आप सोचिए कि एक तरह से ब्राह्मणों को और शक्तिशाली बना दिया गया, उन्हें सभी जातियों से ऊपर रख दिया गया, ठीक है। सातवाहनों ने तो उन्हें भूमि अनुदान भी दी और राजा के मंत्री एवं सलाहकार के रूप में भी ब्राह्मणों की प्रतिस्थापना हुई। और ब्राह्मणों ने क्षत्रियों का कार्य भी अपना लिया था। ब्राह्मणों ने अनेक राजवंशों की भी स्थापना की, जिसमें आप देखेंगे शुंग हो गया, कण्व हो गया, भारशिव, नांग, वाकाटक, ये सभी आप इन्होंने वंश भी स्थापित किए। और ब्राह्मणों द्वारा शस्त्र धारण को धर्म सम्मत माना गया। ब्राह्मण राजवंश की स्थापना ने ब्राह्मण वर्ग और ब्राह्मण धर्म को अधिक प्रभावशाली बना दिया गया। और शूद्रों और वैश्यों की स्थिति में भी परिवर्तन आया इस समय। मौर्य काल में आप देखेंगे शूद्रों को उत्पादन के कार्यों में लगाने की जो प्रक्रिया आरंभ हुई थी, उसके परिणाम स्वरूप समाज में कारीगरों और शिल्पियों के रूप में शूद्रों का महत्व बढ़ गया। उन्हें कुछ व्यक्तिगत और आर्थिक सुरक्षा भी मिली। परिणाम स्वरूप आप देखेंगे शूद्रों की आर्थिक स्थिति सुधरी व वैश्यों के समकक्ष होने लगे। व्यापार उद्योगों के विकास तथा नगरीकरण की प्रगति से वैश्यों की आर्थिक संपन्नता और बढ़ी, यानी कि इन्हें भी कुछ फायदे मिलने लगे। इन परिवर्तनों के बावजूद आप देखेंगे मनुस्मृति में कट्टर ब्राह्मणवादी वर्ण व्यवस्था का दर्शन दिया और शूद्रों पर अनेक प्रतिबंध लाद दिए गए। सबसे बड़ी आप देखिए कि मनुस्मृति का जो आलोचना होती है और लोग इसकी आलोचना करते हैं, यही कारण रहा कि इसमें आप देखिए कि ब्राह्मणों को काफी शक्तिशाली एक तरह से बता दिया गया, समझ रहे हैं आप लोग। और आप देखिए कि जो निचली शूद्र थे इन्हें बहुत, इन पर बहुत सारे प्रतिबंध लगा दिए गए। ऐसा मानते हैं कि इन पर आप देखिए मंदिर में नहीं जा सकते थे, ये आप देखिए तालाबों से पानी नहीं पी सकते थे, और जहाँ से ये लोग गुजर जाते थे वहाँ से ब्राह्मण आप देखिए कि नहीं जाते थे, या फिर आप देखते कि वहाँ सफाई करवाई जाती थी। इस तरह का भेदभाव की बात करते हैं।
और उनका का मुख्य कार्य तीन उच्च वर्णों की सेवा करना ही माना जाता है, यानी कि शूद्रों का काम। उन्होंने कह दिया कि आप ऊपर के जो तीन वर्ण हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, आप समझ रहे हैं, इनकी आप देखिए एक तरह से इनका क्या करना है, इनकी सेवा करना है आपको, शूद्रों को, ठीक है। और इन वर्गों के हितों को क्षति पहुंचाने अथवा उन पर प्रहार करने पर शूद्रों के लिए कठोर दंड की व्यवस्था की गई। और ऐसा प्रतीत होता है कि शूद्र, शूद्र यानी कि एक तरह से आप निचली जाति कह लीजिए, शूद्र वर्ग में इस कठोरता के कारण बहुत असंतोष भी था। और इसमें आश्चर्य नहीं है कि वर्ण व्यवस्था को मान्यता न देने वाले विदेशी शासकों के अधीन जो शूद्र थे वे ब्राह्मण के विरुद्ध हो गए और मनु मनुस्मृति में शूद्रों की वैरभावपूर्ण कार्रवाइयों के विरुद्ध कई सुरक्षा उपायों का उल्लेख है। मनु की प्रतिक्रिया वास्तव में उस काल की उपस्थिति में घोर ब्राह्मण कट्टरता की प्रतिक्रिया है। यानी कि मान लीजिए कि आप सोचिए कि उस समय तो हमारे देश में कोई लोकतंत्र था नहीं कि आप देखिए छोटे जाति वाले अपनी आवाज़ उठा सकें। आज के समय में भी आप देखिए कि महिलाएं हों या आप देखिए निचली जाति के लोग हों, इनके साथ किस तरह का भेदभाव किया जाता है। आप सोचिए कि हम उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो चुके, उसके बाद भी भेदभाव है, तो उस समय समझ सकते हैं आप लोग क्या स्थिति रही होगी। वर्ण व्यवस्था के महत्व पर बल देते हुए भी राजनीति और आर्थिक परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप वर्ण व्यवस्था पर मंडराते संकट पर ध्यान दिया गया। विदेशी जातियों के लंबे समय तक भारत में रहने, यहाँ वैवाहिक संबंध स्थापित करने, यहाँ की धर्म एवं संस्कृति अपनाने तथा शासक वर्ग का होने के कारण उन्हें वर्ण व्यवस्था के अंदर समाहित करने की समस्या उठ खड़ी हुई। और आप देखेंगे इन्हें द्वितीय क्षत्रिय का दर्जा प्रदान कर दिया गया। अनेक वर्ण संस्करों को भी वर्ण व्यवस्था के अंतर्गत रखा गया। वर्ण संकट की परिकल्पना और ब्राह्मण धर्म का सहारा लेकर वर्ण व्यवस्था को बनाए रखने का प्रयास किया गया। इस प्रकार धर्म ने विदेशियों एवं अनार्यों के आर्यीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई। पुराणों में कलयुग की जो कल्पना की गई है ना, जिसमें सामाजिक तनाव का उल्लेख किया गया है, वह भी आप देखें मूलतः वर्ण व्यवस्था में से ही समृद्ध थी। और संभवतः उत्पादक वर्ग वैश्य और शूद्र राज्य राज्य सत्ता को अस्वीकार कर रहे थे और राज्य को कर नहीं देना चाहते थे। संभवतः स्थिति पर नियंत्रण पाने के लिए ही ब्राह्मणों द्वारा शस्त्र धारण करना, राज्य राज्य करना धर्म सम्मत माना गया। और इसी उद्देश्य से ब्राह्मणों को भूमि अनुदान भी दी, दिए गए और धीरे धीरे दान गृहीता को प्रशासनिक अधिकार भी दिए गए, जिससे वह अपने क्षेत्र में करों की वसूली कर सकें और शांति व्यवस्था बनाए रख सकें। और इस प्रकार वर्ण व्यवस्था की सर्वोच्चता को बनाए रखते हुए भी बदलती हुई परिस्थितियों को ध्यान में रखकर वर्ण व्यवस्था में की परिकल्पना में संशोधन कर सामाजिक तनाव को कम करने का प्रयास इस समय के सामाजिक जीवन की एक प्रमुख विशेषता मानी जाती है।
सामाजिक जीवन, जीवन, सामाजिक जीवन की अन्य विशेषताओं में स्त्रियों की अवस्था में गिरावट और विदेशी तथ्यों का समाज पर प्रभाव। अब आप सभी जानते हैं कि बाहर से लोग आएंगे तो उसका प्रभाव तो हमारे समाज पर पड़ेगा ही। स्त्रियों की स्वतंत्रता पर अनेक प्रतिबंध लगा दिए गए। उन्हें घर की चार दीवारी के अंदर और सदैव पुरुषों के संरक्षण में रहने के लिए कहा गया। बाल विवाह, अंतरजातीय विवाह इस समय भी होते थे। स्त्रियों को कुछ संपत्ति का अधिकार मिला था। दक्षिण भारत और दक्कन में स्त्रियों को प्रशासनिक कार्यों में भी भाग लेते हुए देखा जा सकता है। अनेक स्त्रियों में दान, अनेक स्त्रियों ने दान दिए और अभिलेख खुदवाए। सती प्रथा इस समय तक व्यापक नहीं थी। एक तरह से आप लोग समझिए, आज भी तो आप देखते हैं कई घरों में आप देखते हैं स्त्रियों को बड़ा नीचे रखा जाता है, उन्हें घर से नहीं निकलने दिया जाता है। कई घरों में आप देखते हैं कि उन्हें अपनी छूट दी जाती है, उन्हें पुरुषों के बराबर समझा जाता है। तो उस समय भी आप देखिए किसी क्षेत्र में आपको स्त्रियों को काफ़ी अधिकार दिए गए थे, कई क्षेत्रों में आप देखिए उन पर प्रतिबंध लगाए गए थे। लेकिन आप मनुस्मृति थी ना, इसमें कहा जाता है कि स्त्रियों पर काफ़ी प्रतिबंध है, ठीक है, और निचली जातियों पर, यानी कि निचली जातियों और स्त्रियों के खिलाफ बताया गया है इसे। हिंद, यवन, शक, पार्थियन और कुषाणों के संपर्क से भारतीय और विदेशी तथ्यों का समन्वय हुआ। विदेशियों ने भारतीय धर्म और संस्कृति को अपना लिया। भारतीयों ने शक कुषाणों से पगड़ी, लंबे कोट, कुर्ती, पतलून, सिर स्थान, बूट, लगान, जीन, घुड़सवारी सीख ली थी। आप भी जानते हैं कि आप एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाएंगे तो कुछ आप भी सिखाएंगे उन लोगों को, कुछ आप भी सीखेंगे। अगर हम लोग मौर्योत्तर काल की अर्थव्यवस्था की बात करें, इकोनॉमी की बात करें, तो मौर्योत्तर युग को आर्थिक संपन्नता का युग माना जा सकता है। लोहे तकनीक के विकास और कृषि के विस्तार की पूर्व की प्रक्रिया इस समय भी चलती रही और फलस्वरूप कृषि के अधि अधिशेष उत्पादन ने अनेक उद्योगों एवं शिल्पी को विकसित स्थिति में ला दिया और साहित्यिक साहित्यिक एवं पुरातात्विक स्रोतों से शिल्पों, शिल्पियों, शिल्पी संगठनों के विषय में के विषय में जानकारी मिलती है। मध्य एशिया से राजनीतिक संबंध राजनीतिक संबंध में व्यापार, विशेषकर रोमन व्यापार का को प्रेशर दिया गया। मौद्रिक अर्थव्यवस्था की विकसित हुई। सामान्यतः शक, सातवाहन, कुषाण युग में पुराने नगरों की समृद्धि बढ़ी, अनेक नए नगरों का उदय हुआ। कृषि की अगर बात करें हम लोग किसानों की, तो कुषाण कालीन कृषि व्यवस्था के संबंध में स्पष्ट और विस्तृत जानकारी नहीं मिलती है, परंतु अनुमान है कि उत्तरी भारत में पहले कृषि परंपरा बनी रही और जमीन संबंधी कोई भी कुषाण अभिलेख नहीं मिला, और जिसके आधार पर कहा जा सकता है कि शकों के कुषाणों ने भी कि कुषाणों ने भी सातवाहनों के समान जमीन दान देने की प्रथा बनाई। लेकिन समकालीन भारतीय साहित्य में कृषि कर्म, विभिन्न फसलों की उपज से संबंध उल्लेख मिलता है। दक्कन में सातवाहनों के अधीन विस्तृत कृषि का प्रमाण मिलता है। दक्षिण और पश्चिमी समुद्र तटीय प्रदेशों में विभिन्न मसालों की खेती बड़े पैमाने पर होती थी और गर्म मसालों का भारी मात्रा में निर्यात भी होता था, यानी कि हम लोग बेचते भी थे। सातवाहन राज्य और सुदूर दक्षिण के राज्यों ने राज्यों में चावल और कपास की खेती भी बड़े पैमाने पर होती थी।
देखिए, आयात का मतलब होता है कि हम लोग खरीद रहे हैं, निर्यात का मतलब होता है कि हम लोग बेच रहे हैं, ठीक है। अगर इस समय हम लोग उद्योग की बात करें तो मौर्योत्तर युगीन अर्थव्यवस्था का आधार इस समय विकसित उद्योग धंधे थे। इस काल में सातवाहनों और कुषाणों के अधीन शिल्पों और व्यवसायों का उदय हुआ। सातवाहनों के अधीन लोहे के सामान बनाने का उद्योग अत्यंत विकसित स्थिति में था। करीमनगर, वारंगल से सातवाहनों को प्रचुर मात्रा में लोहा मिलता था, जिसका उपयोग आप देखेंगे अस्त्र शस्त्र विभिन्न प्रकार के औजारों के निर्माण में होता था। करीमनगर से उत्खननों के दौरान लोहार की एक दुकान का प्रमाण मिलता है और इस प्रकार आप देखेंगे सुवर्णकार और मणि मणिकार का व्यवसाय भी उन्नत स्थिति में था। सोने एवं अन्य धातुओं के आभूषण भी मिलते थे और वस्त्र वस्त्र बुनने, इत्र, माला, लकड़ी के सामान बनाने, मोती निकालने का उद्योग आदि विभिन्न प्रकार के उद्योग धंधे भी चलते थे इस समय, ठीक है। मौर्य युगी मौर्योत्तरकालीन प्रमुख सिक्के सोने के सिक्का, निष्क, स्वर्ण, पल भी, चांदी का सिक्का, सतमान, तांबे का सिक्का, काकनी, सोने, तांबा, चांदी, सीसा मिश्रित एक कर, करसापन भी कहते थे इन्हें, तो इन्हें भी याद रखिएगा। सातवाहनों के सिक्के हैं, ये आपके सामने दिखाई भी दे रहे होंगे स्क्रीन पर। सातवाहनों के सिक्के हैं ये। भारत में आप देखिए यूनानियों के सिक्के हैं इस तरह के, किनके? यूनानियों के सिक्के हो गए, तो इन्हें भी याद रखिएगा। और ये कुषाणों के सिक्के हो गए। और ये आप देखें कनिष्क की मूर्ति हो गई, बड़ा कोट आप समझ रहे हैं पहने दिखाया जा रहा है। अगर हम लोग मौर्योत्तर काल में शिल्प और व्यवसाय की बात करें तो इसी प्रकार कुषाणकालीन साहित्यिक स्रोत जैसे मिलिंद पन्हो, महावस्तु, दिव्यवदान, अवदान शतक, अंग विद्या में अनेक शिल्पों, व्यवसायियों और उनके संघों का वर्णन मिलता है। मिलिंद पन्हो में करीब 75 व्यवसायियों का उल्लेख मिलता है। जातकों में जहां आप देखेंगे सिर्फ 18 व्यवसायी संघों का उल्लेख मिलता है, वहां महावस्तु में आप देखेंगे 36 व्यवसायियों का संघ का उल्लेख मिलता है। मनु, यज्ञवल्क्य और विष्णु स्मृतियों में भी आप देखेंगे जिनका, जिनकी, जिनकी रचना ईसा पूर्व 200 शताब्दी से ईसा की चौथी शताब्दी मानी जाती है, इनमें भी विभिन्न व्यवसाय का वर्णन मिलता है। मथुरा से प्राप्त कुषाणकालीन अभिलेखों में गंधिक, सुवर्णकार, मणिकार, लोहाकार का उल्लेख मिलता है। बनारस में आप देखेंगे सिल्क की और मथुरा में आप देखेंगे सट नाम सूती वस्त्र के लिए विख्यात था। और बनारस तो आज भी आप देखते हैं साड़ियों के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। साहित्यिक और अभिलेखीय स्रोतों से में वर्णित व्यवसायी और शिल्पी अनेक प्रकार के थे। इनमें से कुछ उत्पादन से संबंध रखते थे, जैसे कुम्हार, लोहार, बड़ाई, धातुकर्मी, वस्त्र बनाने वाला, सीसा और पत्थर तथा हाथी दांत का सामान बनाने वाले, विभिन्न प्रकार के मादक द्रव्य और चमड़े का काम करने वाले, व्यवसायियों में नौकरी पेशा करने वाले, स्वतंत्र रूप से काम करने वाले भी सम्मिलित थे। ऐसे लोगों में आप देखेंगे नाटक करने वाले, विदूषक, लेखक, नाई, रंग साज का उल्लेख किया जा सकता है। उत्खननों में बड़ी संख्या में आप देखेंगे तक्षशिला, पुष्प, पुष्प पुष्कलावती, मथुरा, श्रावस्ती, कौसम्बी, चिरांद, वैशाली इत्यादि हैं। और बर्तन, मूर्तियां, धातु के सामान, हाथी दांत और शीशे के सामान भी प्राप्त हुए हैं। इनसे विभिन्न शिल्पों और उद्योगों की विकसित स्थिति का ज्ञान होता है। अंतर्देशीय और विदेशी व्यापार होता था, यानी कि आप देखिए कि हमारे देश के अंदर भी व्यापार होता था और ये लोग विदेशी व्यापार भी कहते थे। आज भी तो आप देखते हैं कि एक राज्य से दूसरे राज्य में व्यापार हो रहा है और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी हो रहा है। आप लोग श्रीलंका, बाकी देशों से भी आप देख रहे हैं कि आप लोग व्यापार करते रहते हैं, ये खरीदते रहते हैं, वो बेचते रहते हैं। अंतर्देशीय और विदेशी व्यापार में देखें तो उद्योग धंधों के विकास में आंतरिक और विदेशी व्यापार को बढ़ावा मिला। व्यापार के विकास में कुषाणों द्वारा मध्य एशिया से गंगा घाटी तक, शकों द्वारा पश्चिमी क्षेत्र से में और सातवाहनों द्वारा दक्कन में राजनीतिक स्थिरता स्थापित करने से भी सहायता मिली। और इन्हीं क्षेत्रों से होकर उत्तरापथ और दक्षिणापथ गुजरते थे। उत्तरापथ आगे चलकर मध्य एशिया में सिल्क मार्ग से जुड़ जाता था, जो चीन से आरंभ होकर बैक्टीरिया होते हुए रोमन साम्राज्य के पश्चिमी एशियाई देशों से जुड़ा हुआ था। यहाँ चीन में लोग लोयांग से आरंभ होकर सेलूसिया तक जाता था। सिल्क रोड, सिल्क पर आप देखिए जो सिल्क रोड था एक तरह से, इस पर इस पर बहुत सारी मूवियाँ बनी हुई हैं हॉलीवुड में, आप लोगों ने देखी भी होगी। बैक्टीरिया से इनकी एक शाखा तक्षशिला की ओर जाती थी और उत्तरापथ से जुड़ जाती थी। दक्षिण पश्चिमी और पूर्वी समुद्र तट पर भड़ोच, सुपारा, कल्याण, नोरा, तोंडी, मुसीरी, कावेरीपट्टनम, ताम्रलिपि जैसे बंदरगाह थे, जहां से समुद्री मार्ग द्वारा रोमन साम्राज्य के भूमध्य सागरीय क्षेत्र और दक्षिण पूर्व एशियाई देशों से व्यापारिक संबंधों का विकास हुआ। फिर आप देखेंगे उत्तरापथ और दक्षिणापथ से जुड़े हुए अनेक व्यवसायिक और व्यापारिक केंद्र थे, जैसे तक्षशिला हो गया, पुष्प पुष्कलावती हो गया, मथुरा हो गया, उज्जैनी, पेठन। हिप्पालस द्वारा मानसूनी हवा की खोज के बाद भारत और पश्चिम एशियाई देशों के बीच समुद्री मार्ग से व्यापार और अधिक सुगम हो गया। ठीक है, तो इन्हें भी याद रखिएगा, इन्हें भी याद रखना चाहिए मुझे लगता है, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आते रहते हैं। आप देखेंगे पश्चिमी एवं मध्य एशियाई स्थल मार्गीय व्यापार में अधिकांशतः उत्तर पश्चिम के व्यापार भाग लेते थे, व्यापारी भाग लेते थे। और इसमें आप देखेंगे तो और पश्चिमी दक्षिणी भाग के व्यापारी अरब, लाल सागर, सिकंदरिया के क्षेत्रों से जुड़े हुए थे। ताम्रलिपि और श्रीलंका के माध्यम से दक्षिण पूर्व एशिया में भी व्यापारिक संबंध बढ़े। और इस प्रकार तीन महाशक्तियों शक, सातवाहन और कुषाणों के द्वारा प्रमुख व्यापारिक मार्गों मार्गों पर नियंत्रण स्थापित करने से भारत का व्यापारिक एकीकरण हुआ। पश्चिमी भारत और दक्कन समुद्री मार्ग पर नियंत्रण करता था और तथा पश्चिमी उत्तर भारत में सिल्क मार्ग द्वारा मध्य एशियाई व्यापार पर नियंत्रण रखता था। व्यापार का विकास बड़े पैमाने पर धातु के सिक्कों के प्रचलन से भी हुआ।
कुषाणों के अभिलेखों में व्यापारियों के विभिन्न वर्गों जैसे वणिक, सेठी और सार्थ सार्थवाह का उल्लेख भी किया गया है। आंतरिक व्यापार में दो प्रकार की वस्तुओं का व्यापार होता था। कुछ वस्तुएं वैसी जिनका सीमित व्यापार था, जैसे फल, फूल, साग सब्जी, दही, घी, तेल, घी, मिठाई, मांस, मछली इत्यादि। और दूसरे प्रकार की वस्तुओं का आप देखेंगे व्यापार अधिक विस्तृत था, जैसे अनाज, वस्तु, धातु के सामान। चार धातु सोना, चांदी, तांबा और शीशे से करसापण नामक सिक्का बनाया जाता था। और श्रेष्ठियों को उत्तर भारत में सेठ और दक्षिण भारत में सेठी व चिट्टियार कहा जाता था। इन्हें भी याद रखिएगा। व्यापार, व्यापारिक, व्यापारियों का संगठन व उनके प्रमुख, जैसे ज्येष्ठक ये पुक का प्रधान होता था, सार्थ ये व्यापारियों का समूह होता था, सार्थ वाय ये व्यापारिक प्रधान होता था, निगम व्यापारिक समिति या संगठन होता था, श्रेष्ठी ये आप देखेंगे निगम प्रधान होता था। फिर आप देखेंगे प्रमुख ये निगम प्रधान ये भी होता था। अगर नगों, नगरों के उत्थान की बात करें हम लोग तो मौर्योत्तर युग में विशेष शक सातवाहन और कुषाण काल में नगरों के उत्थान और उनकी समृद्धि के लिए विख्यात थे। उद्योग धंधों के विकास, व्यापारिक वाणिज्य की प्रगति, मुद्रा अर्थव्यवस्था की प्रधानता ने पुराने नगरों की समृद्धि एवं नए नगरों के उदय का मार्ग प्रशस्त किया। उत्तर भारतीय नगर तक्षशिला, कौशाम्बी, श्रावस्ती, हस्तिनापुर, मथुरा, वैशाली, पाटलिपुत्र, उज्जैनी इत्यादि हैं। दक्षिण के नगर में देखेंगे तगर, पैठन, थान, धान्य कटक, अमरावती, अरिकमांडू इत्यादि थे। अगर हम लोग इस समय के मौर्योत्तर काल में धार्मिक स्थिति की बात करें तो धार्मिक क्षेत्र में मौर्योत्तर युग की प्रमुख विशेषता थी ब्राह्मण या वैदिक धर्म की पुनर्स्थापना, महायान बौद्ध धर्म का उदय और विकास। लेकिन सबसे ज्यादा आप देखेंगे ब्राह्मणों की बात की गई है। इस समय जैन धर्म के स्वरूप में भी कुछ परिवर्तन आया। शुंग राजवंश की स्थापना के साथ ही पुनः ब्राह्मण धर्म की प्रतिष्ठा स्थापित हुई। पुष्यमित्र शुंग और उसके उत्तराधिकारियों, उनके उत्तराधिकारियों ने वैदिक धर्म को प्रश्रय दिया और फलस्वरूप यज्ञ बलि की प्रथा का विकास हुआ। कण्व और सातवाहनों ने भी ब्राह्मण धर्म को बढ़ावा दिया। अश्वमेध और वाजपेयी यज्ञ पुनः होने लगे जो बंद हो चुके थे पहले। सातवाहनों अभिलेखों में अनेक वैदिक देव, देवी देवताओं का उल्लेख भी क्या किया गया। और आप देखेंगे ब्राह्मण धर्म, ब्राह्मण धर्म के अंतर्गत वैष्णव और शैव संप्रदाय प्रमुख बन गए। कुबेर, बलराम इत्यादि की पूजा भी होने लगी। कर्म कांडों के साथ साथ आप देखेंगे भक्ति की भावना का भी प्रसार हो गया। फिर आप देखेंगे ब्राह्मण धर्म से प्रभावित होकर अनेक विदेशियों ने भी इस धर्म को अपना लिया और यूनानी राजा यूनानी राजा एंटियाल किड्स ने के राजदूत हेलियोडोरस ने विदिशा में गरुण गरुण ध्वज की स्थापना करवाई और शक शासक शक शासक उषावदत्त ने भी वैदिक धर्म को अपनाया था। हुविष्क शैव धर्म शैव मत का पोषक था। अंतिम प्रमुख कुषाण वासुदेव का नाम भी इंगित करता है यह कि यह भी वैष्णव मतावलंबी रहा होगा। और कुषाणकालीन सिक्कों पर आप देखें तो शैव धर्म के भी चिन्ह मिलते हैं। और ब्राह्मण धर्म में ने मूर्ति कला के विकास को भी प्रभावित किया। मौर्योत्तर काल में आप देखेंगे जैन धर्म कम प्रभावशाली नहीं था। संभवतः ईसा की आरंभिक शताब्दी में जैन धर्म का दो संप्रदाय दिगंबर और श्वेतांबर में विभाजन स्पष्ट हो गया। और आप देखेंगे जैन धर्म में भी भक्ति और पूजा की भावना प्रचलित थी। तीर्थकर की मूर्तियां भी बनी थी। और उत्तरी भारत में आप देखेंगे मथुरा जैन धर्म का सबसे बड़ा केंद्र प्रतीत होता है। कलिंग में आप देखेंगे खारवेल ने इस धर्म का को प्रश्रय देकर व्यापक बनाया। फिर आप देखेंगे ईसा की आरंभिक शताब्दियों में बौद्ध धर्म भी प्रभावशाली था। शुंगों द्वारा ब्राह्मण धर्म की के पुनर्स्थापना बौद्ध बौद्धों पर अत्याचार के बावजूद यह व्यापक और प्रभावशाली धर्म बना रहा। हिंदू यूनानियों हिंद यूनानियों, शकों, सिथियनों और कुषाणों ने इस धर्म को अपनाया। यूनानी शासक मिनांडर ने इस धर्म को प्रभावित होकर स्वीकार किया और कुषाणों ने इसे प्रश्रय प्रदान किया। कनिष्क के सिक्कों पर बौद्ध धर्म के चिन्ह भी मिलते हैं। शक सातवाहनों के अधीन भी दक्कन में इस धर्म के व्यापक रूप से प्रचलित होने का प्रमाण असंख्य चैत्यों, स्तूपों और गुहाओं से मिलता है। बौद्ध धर्म में भी भक्ति की भावना मूर्ति पूजा बलवती बन गई, तो ये भी याद रखिए। साहित्य की अगर हम बात करें मौर्योत्तर युग में, तो मौर्योत्तर युग साहित्य विकास का भी युग माना जाता है। इस समय संस्कृत, प्राकृत और तमिल भाषा और साहित्य का विकास हुआ। संस्कृत में अनेक ग्रंथों की रचना हुई। समय अभिलेखों में भी संस्कृत भाषा का व्यवहार हुआ। शक शासक रुद्रदामन ने अपना जूनागढ़ अभिलेख संस्कृत में ही लिखवाया था। महायान बौद्ध धर्म के उदय और विकास से भी संस्कृत साहित्य की प्रगति हुई। महायान बौद्ध ग्रंथ संस्कृत में लिखे गए और इस समय संस्कृत में अनेक ग्रंथ, अन्य ग्रंथ भी लिखे गए। और इस काल में आप देखेंगे महावस्तु, दिव्यवदान की रचना हुई। सातवाहनों ने प्राकृत भाषा को प्रश्रय दिया। उनके अभिलेख प्राकृत में लिखे गए। प्राकृत की रचना गाथा सप्तशती की रचना सातवाहन शासक हाल ने की थी। और उसके दरबार में गुणान्य ने पिशाची प्राकृत में बेहद कथा की रचना की थी। एक कुछ ग्रंथ है उनके लेखक हैं, इन्हें जरूर याद रखिएगा। जैसे अष्टाध्यायी, इसके लेखक थे पाणिनि, महाभाष्य पतंजलि, चरक संहिता चरक, नाट्यशास्त्र भरतमुनि, कामसूत्र वात्सायन, मृच्छकटिकम शूद्रक, स्वप्न वासवदत्ता ए भास, बुद्धचरित अश्वघोष, सुंदरानंद ए अश्वघोष की। ठीक है, इनसे कई बार डायरेक्ट पूछ लेता है आपसे।
और शुंग युगीन अगर हम लोग कला की बात करें कि कला का क्या विकास हुआ, तो मौर्योत्तर काल सत्ता व अर्थव्यवस्था के विकेंद्रीकरण के रूप में जाना जाता है और आर्थिक संपन्नता के विस्तार से भौतिक कला और धार्मिक कला मूल्यों की व्यापक अभिव्यक्ति हुई। कलाकारों ने अनुसरण मार्ग को त्याग कर नवीन प्रयोगों के द्वारा विभिन्न विषयों को प्रस्तुत किया। कला के प्रति जन झुकाव का सबसे बड़ा कारण सनातन धर्म का अवतारवादी चरित्र और बौद्ध मूर्ति पूजा का विकास था। शुंग कला का प्रमुख केंद्र भरहूत था। भरहूत के स्तूप के बारे में सुने हैं ना, उसी की। और इसी कला का पिति पितिमान के अंतर्गत कौशाम्बी और कुरुक्षेत्र में भी विकास हुआ। इसके अंतर्गत अतिरिक्त आप देखेंगे अमरावती, बोध गया, उड़ीसा व पश्चिमी भारत के विभिन्न क्षेत्रों में शुंग कला की विषय वस्तु प्राप्त होती है। भरहूत अगर आप देखें तो ये शुंग कला का महत्वपूर्ण केंद्र था। यहाँ के प्रसिद्ध स्तूप के निर्माण में दानदाताओं का सहयोग कला में जनरुचि का परिचारक है। भरहुत भरहुत स्तूप में बुद्ध के जीवन से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाओं का प्रथम बार अंकन किया गया, जिसमें जन्म, संबोधि, धर्म चक्र प्रवर्तक, महापरिनिर्वाण एवं चमत्कार प्रदर्शन जैसे मनोहर दृश्य भी आपको देखने को मिल जाएंगे। और कभी आप लोगों को घूमने जाना हो तो इस तरह के ऐतिहासिक स्थल पर जाया करिएगा, उसके बारे में पहले एक जानकारी ले लिया करिएगा, सर्च कर लिया करिएगा, फिर जाकर वहाँ देखा करिएगा क्या सच में इस तरह की कोई व्यवस्था है वहाँ। शुंग युगीन युगीन कला में जातक कथाओं से संबंधित दृश्य भी उकेरे गए और जिनके तीन वर्ग मानवीय, पशु रूप, पक्षी रूप, जातकों को चिंतांकन के लिए चयनित विषयों में विविधता है। इसमें गुण गुण दार्शनिक विषयों के साथ साथ हास्य विरोध विरोध से संबंधित दृश्यों को भी स्थान दिया गया। आकृतियों में स्वाभाविकता एवं नैसर्गिक सर्गिकता है और शुंग युगीन कलाकारों ने बौद्धिसत्व के दार्शनिक रूप को कुशलता से उकेरा है। शुंग युगीन स्तूपों में नगरीय एवं ग्रामीण जीवन से संबंधित दृश्यों का भी अंकन किया गया है, जिनमें आप देखेंगे शासकीय शासकों को न्यायाधीश पद पर विद्यमान अखेट अखेट रथ और बुद्ध की वंदना करते दिखाया गया है। मानव आकृतियों के रूपायन में शुंग कलाकारों की विशेष रुचि रही है। पशु पक्षियों का अलंकरण एवं निर्माण स्वाभाविक एवं काल्पनिक दोनों रूपों में किया गया। काल्पनिक पशुओं में पंखधारी अश्व और वास्तविक पशुओं में आप देखेंगे हाथी, शेर, अश्व, वैष्णव और वह मृग की कुशल चित्रकारी भी इनमें की गई है। सनातन धर्म के अवतारवादी चरित्र के कारण शैव व वैष्णव संप्रदाय से जुड़े देवी देवताओं एवं अवतार रूप की मूर्तियां मूर्तियां निर्मित की गई और इन मूर्तियों में आप देखेंगे वस्त्र आभूषण एक आदर्श प्रतिमा विज्ञान के साथ निर्मित किया गया। विष्णु की चतुर्मुखी मूर्ति बनाई गई और इनके अवतार रूप को भी मूर्ति रूप में प्रस्तुत किया गया। शैव मानव लिंग रूप में रूपों की भी मूर्तियां यहाँ बनाई गई।
फिर आप देखेंगे शुंग युगीन कला में लोक धारा लोकधारा की समृद्धि परंपरा विद्यमान थी। इसके अंतर्गत मिट्टी की मूर्ति कला को रखा गया। इसका निर्माण केंद्र कौशाम्बी, बनारस, मथुरा में केंद्रित था और शुंग युगीन कौशाम्बी की मूर्तियां सर्वाधिक उत्कृष्ट हैं और इन्हें पूर्ण रूपेण सांचे में ढालकर निर्मित किया गया। सांचे के निर्माण से उत्पादकता बढ़ी और आकृतियों को बेहतर नियोजन दिया जा सका और पहली बार मिट्टी की मूर्तिकला उद्योग के रूप में प्रतिस्थापित हुई। शुंग युग में आप पहली बार फलक दृश्यों का निर्माण भी हुआ और इनमें सामाजिक जीवन, शिक्षा से जुड़े हुए विषय अंकित किए गए। प्रमुख फलक दृश्य में बैलगाड़ी में जाती पिकनिक पार्टी, अक्षर सीखता बालक का दृश्य भी प्रमुख रहा है। तो ये सभी आप देखें चित्र बनाए जाने लगे एक तरह से, ठीक है। और ये देखिए जो चित्र मिले हुए हैं, जिन पर भी बने हुए हैं, उन्हीं से अंदाजा लगा लेते हैं इस समय क्या व्यवस्था रही होगी, ठीक है। इस प्रकार शुंग युगीन कलाकारों में मौर्य केंद्रीय व्यवस्था से मुक्त होकर विभिन्न प्रयोगों के द्वारा भौतिक एवं धार्मिक कला को मूर्त किया। शुंग कलाकारों के द्वारा स्थापित किए गए कला प्रतिमान कुषाण काल में उन्नत हुए और जिसका चरमोत्कर्ष गुप्त काल की आध्यात्मिक कला में आध्यात्मिक कला में अगर आप देखें तो आध्यात्मिक कला में दिखाई देता है। फिर अब मथुरा कला की बात होती है, काफी महत्वपूर्ण है। मौर्योत्तर मौर्योत्तर युगीन धार्मिक संपन्नता, सनातन धर्म के पुनरुत्थान एवं महायान शाखा के विकास से कला आंदोलन को नवीन आयाम दिया। मथुरा में आर्थिक संपन्नता के साथ साथ धार्मिक मान्यताओं का भी व्यापक संकेंद्रण था। मथुरा के कलाकारों ने सामाजिक आदर्शवाद को कला अभिव्यक्ति का माध्यम भी बनाया। ये आप देखेंगे बुद्ध की प्रतिमा है, ये मथुरा में आपको देखने को मिलेगी। ये आप देखेंगे कि जैन तीर्थकर की प्रतिमा है, ये भी मथुरा में आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। मथुरा कला आदर्शवादी मूल्यों से अनुप्रेरित था और वैष्णव एवं शैव धर्म के संकेंद्रण के कारण मथुरा में सिर्फ विष्णु और इनके अवतार रूपों तथा देवियों की आदर्श रूपी रूप मूर्तियां बनाई गईं। आज भी तो आप कृष्ण भगवान के लिए मथुरा को जानते हैं। विष्णु की सर्वाधिक प्रसिद्ध चतुर्मुखी मूर्ति है और मैं उसमें इन्हें मुकुट, आभूषण एवं धोती पहने दिखाया गया है। शिव की विभिन्न रूपों यथा लिंग और मानव में मूर्ति मथुरा कला में निर्मित की गई। पशुपत संप्रदाय का केंद्र होने के कारण मथुरा में शिवलिंग का निर्माण अधिक किया गया और मानव रूप में शिव को पार्वती और नंदी के साथ अभय मुद्रा में दिखाया गया। शुंग काल में सूर्य की मूर्ति को धोती पहने दिखाया गया, जबकि कुषाण की सूर्य मूर्ति को पैंट, पगड़ी, सलवार और जूतों के साथ बताया गया। मथुरा शैली में इंद्र की भी मूर्तियां आपको बनाई गई हैं। इन्हें एकमात्र देवता हैं जिन्हें ब्राह्मण, बौद्ध और जैन तीनों धर्मों में स्थान दिया गया। देवी मूर्तियां में दुर्गा, लक्ष्मी, माता देवी, सरस्वती की मूर्तियां भी बनाई गई। सरस्वती देवी की प्राचीनतम मूर्ति 132 ईस्वी एडी में मथुरा से ही प्राप्त हुई है। 132 एडी की मानी जाती है ये, ठीक है। तो सरस्वती आजकल आप लोग पूछते हैं ना, उसी की बात हो रही है।
फिर आप देखेंगे मथुरा एवं जैन, मथुरा जैन एवं बौद्ध धर्म का भी केंद्र माना जाता है और जिससे यहाँ के जैन तीर्थकरों की विभिन्न भंगिमाएं, भंगिमाओं के साथ मूर्तियां निर्मित की गई हैं। महा महात्मा बौद्ध एवं बोधिसत्व की विभिन्न लक्षणों से मूर्ति युक्त मूर्तियां मथुरा में निर्मित की गई। इनमें जन्म, संबोधि, चक, धर्म चक्र प्रवर्तन, महापरिनिर्वाण एवं बोधिसत्व की करुणा मूर्तियां प्रमुख हैं। आर्थिक गतिविधियों के केंद्र होने से मथुरा में भौतिकता का भी व्यापक विस्तार हुआ। आनंदमय लोक जीवन से संबंधित अनेकानेक दृश्य फलक पर उत्कृष्ट किए गए, जिसमें उद्यान में खेलते हुए बालक समूह, संगीत आयोजन, मेला दृश्य प्रमुख हैं। फलक दृश्यों में सामाजिक विषयों की भी, को भी प्रमुखता दी गई और इनमें धारावाहिक चरित चरित प्राप्त होते हैं। एक दृश्य समूह में महिलाओं के प्रसाधन संबंधित भावनात्मक दृश्य की अभिव्यक्ति भी की गई है। मथुरा में आप देखेंगे मिट्टी की कलाकृतियां का भी व्यापक निर्माण हुआ। फिर आप गंधार को देखते हैं, गंधार कला, और इसमें गंधार कला का विस्तार पूर्व में तक्षशिला से लेकर आप देखेंगे अफगानिस्तान में जलालाबाद तक फैला था और इसके प्रभाव क्षेत्र में ऑक्सस नदी घाटी के क्षेत्र भी आते थे। अपने भौगोलिक विशिष्टता के कारण यह क्षेत्र ईरानी, यूनानी और चीनी एवं भारतीय संस्कृतियों का संगम स्थल था और इन संस्कृतियों के मिलन से क्षेत्र की कला शैली को नवीन आयाम प्राप्त हुआ। यहाँ कला क्षेत्र में आप देखें तो अनुसंधान की भारतीय परंपरा 1850 से गंधार क्षेत्र में ही आरंभ हुई और गंधार क्षेत्र में कलात्मक अभिरुचियों के विकास की एक गतिशील धारा प्राप्त होती है। शक पहला काल गंधार कला का शैशव व किशोरावस्था का चरण माना जाता है और इस काल में अवधि में कुछ नवीन कला परंपराएं उत्पन्न हुई। मिट्टी के स्थान पर आप देखेंगे पत्थर का उपयोग बढ़ा, योद्धाओं की संयुक्त मूर्तियां बनाई गईं। कुषाण कला काल गंधार शैली का संवर्धन था और जिसमें आरंभिक गंधार कला में यूनानी रोमन प्रभाव का कनिष्क के बाद दिखाई देता है। कुमारा स्वामी के अनुसार गंधार कला के अंतर्गत निर्मित बुद्ध की प्रारंभिक प्रतिमाएं प्रतिमाओं में मथुरा शैली का गंभीर प्रभाव भी था। फिर आप देखेंगे गंधार में ब्राह्मण धर्म से संबंधित स्थानीय विशेषताओं से युक्त मूर्तियां बनाई गई। शिव की मूर्तियों ने में उन्हें डमरू, त्रिशूल और कमंडल के साथ दिखाया गया। शिव मूर्तियों में फारसी अलंकरण का स्पष्ट प्रभाव प्राप्त होता है और गंधार से प्राप्त सूर्य की मूर्ति में सूर्य देवता को चार अश्व वाले रथ पर सवार दिखाया गया है। रेखांगना के सूर्य के सूर्य मंदिर में स्थित श्वेत संगमरमर की मूर्ति मूर्ति में सूर्य देवता का ललितासन मुद्रा में दो अश्व वाले रथ पर सवार दिखाया गया। इस मूर्ति पर फारसी प्रभाव भी प्राप्त होता है। मुझे लगता है कि देखिए इन्हें आप लोग एक से दो बार पढ़िए, देखिए और निकल जाइए आराम से। महात्मा बुद्ध के जीवन से संबंधित अनेकानेक घटनाओं को गंधार के कलाकारों ने धारावाहिक के रूप में शिलापटों पर उकेरा है, जिनमें माया देवी का स्वप्न, सिद्धार्थ के जन्म, संबोधि, धर्मचक्र प्रवर्तन, महापरिनिर्वाण से जैसे दृश्य भी सम्मिलित हैं। इसमें इन दृश्यों के निरूपण में भाव पक्ष पर विशेष ध्यान दिया गया। इसमें मूर्तियों में जीवंत जीवंतता आ गई और गांधार कला में करुण पक्ष को सर्वाधिक बेहतर तरीके से उकेरा गया। एक दृश्य में बौद्ध के प्रिय अश्व कंधक को वियोग मुद्रा में उसे उन्हें प्रणाम करते हुए दर्शाया गया। गंधार कला की यथार्थवादी शैली एवं भाव के प्रति संवेदनशीलता ने कला को एक नवीन आयाम दिया और किंतु मूर्तियों में किया गया बहुतायत अलंकरण मिथ्यावाद को भी स्पष्ट करता है। गंधार कला में शक पहलव काल से ही सामाजिक विषयों को कला अभिव्यक्ति का माध्यम बनाया गया, बनाया जाने लगा और जिसमें समूह जिसमें समूह समूह में श्रृंगाररत स्त्रियां, सार्वजनिक उत्सव प्रमुख हैं। गंधार कला में पशुओं, पक्षियों की मनोहर कृतियां विभिन्न भावों के साथ उकेरे गए हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से जुड़े विभिन्न संस्कृतियों के संगम क्षेत्र में स्थित एवं प्रभावित गंधार कला में विषयों की भिन्नता तार्किक लगता है। और मथुरा कला की कलाकृतियों में भारतीय भारतीय भारतीयता एवं भाव विधान आदर्शवादी वाद का सम्मिश्रण प्राप्त होता है, जबकि गंधार कला की मूर्तियों मूर्तियों में संरचना को सर्वाधिक महत्व दिया गया। गंधार कला में कलाकारों ने विदेशी विषयों को अधिक सुंदरता से बनाया, किंतु वे आदर्शवादी भारतीय कला के मूल्यों को उकेरने में अधिक सफल नहीं रहे। मथुरा कला शैली में आप देखेंगे निर्मित मूर्तियों में आध्यात्मिकता एवं आंतरिक सौंदर्य प्राप्त होता है और देवताओं की मूर्तियां प्रभामंडल, अध अधनिम्लित आंखें एवं आध्यात्मिकता से ओतपोत, जबकि गंधार में भौतिकता का प्रदर्शन अधिक होता है। विषय वस्तु की भिन्नता के कारण गंधार के कलाकारों ने विभिन्न पत्थरों, धातुओं और मिट्टी का इस्तेमाल मूर्ति शिल्प में किया, जबकि मथुरा की कलाकृतियां मुख्यतः लाल बलुआ पत्थर से निर्मित की गई। ठीक है, तो सांची की कला की बात करें, सातवाहन राज्य मौर्य के बाद प्रतिष्ठित होकर लंबे समय तक विद्यमान रहा और इसने शासित क्षेत्रों से अनेक व्यापारिक पथ गुजरते थे, जिसमें आप देखेंगे जिससे उपार्जित धन से समाज को आर्थिक एवं सांस्कृतिक रूप से में उन्नत कर दिया था। परिणाम स्वरूप कला अभिव्यक्ति में उच्च नैतिक मूल्यों एवं आदर्शों का चरित्र उभरा। सांची की पहाड़ी रायसेन जिला मुख्यालय से आप देखेंगे 25 किलोमीटर दूर पर विदिशा के समीप आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर तीन स्तूपों का निर्माण है, एक विशाल और दो छोटे छोटे हैं। महास्तूप में भगवान बुद्ध के और द्वितीय अशोक कालीन धर्म प्रचारकों के और तृतीय स्तूप में आप देखेंगे बुद्ध के प्रमुख शिष्यों सारीपुत्र और महामौदगल्यायन के धातु अवशेष सुरक्षित हैं, तो ये भी याद रखिएगा। यह सांची का महान स्तूप आप लोग दिखाई दे रहा है, यहाँ भी जाइए कभी टाइम मिले। सांचू सांची स्तूप का प्रवेश द्वार है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे महास्तूप का निर्माण अशोक के समय ईंटों की सहायता से हुआ और उसके चारों ओर काष्ठ की वेदिका बनी, परंतु शुंग काल में उसे पाषाण पट्टिकाओं से जड़ा गया, वेदिका भी पत्थर से बनाई गई। सातवाहन युग में आप देखिए अशोक ने शुरू किया, फिर आप देखिए सुंगुल शासकों ने भी कुछ काम करवाया इसमें, ठीक है, पाषाण पट्टिकाओं से जड़ा इसे। फिर सातवाहन युग में वेदिका की चारों दिशाओं में चार तोरण लगा दिए गए। महास्तूप में तीन मेदियां भूमितल, मध्य भाग हर्मिका पर थी और अंडे उल्टे कटोरी की आकृति, मेदी भूमि से सोलह फीट ऊंची। भूमितल पर स्तूप के चतुर्दिक पत्थर का फर्श जिस पर गोल वेदिका तोरण को जातक कथाओं से सजाया गया। लगभग चौंतीस फीट ऊंचे तोरण में दो सीधे स्तंभ लगे थे। तोरण पर विविध प्रकार की आकृतियां उत्कीर्ण की गई। बडेरियों पर अलग से सिंह, हाथी, धर्मचक्र, यक्ष, त्रिरत्न के चित्र खुदे हुए हैं। स्तंभों के नीचे आप देखेंगे द्वारपाल बडेरी के बाहरी कोने में वृक्ष तथा शाखाओं के सारे स्त्रियों की मूर्तियां जिन्हें सास यंतिका कहा गया। बुद्ध के जीवन से संबंधित विविध दृश्यों का अंकन सांची शिल्प में भरहुत की अपेक्षा अधिक मिलता है। शिल्प ने उनके अलौकिक कर्मों जैसे आकाशगमन, जल संचरण, कश्यप आश्रम में जल और अग्नि में प्रवेश आदि की उकेरी गई आकृतियां भी दिखाई गई। यहाँ पर ऐतिहासिक दृश्यों को उकेरा गया जिसमें अजात शत्रु और प्रसेनजीत का बुद्ध के दर्शन में जाना, शुद्धोधन का नगर से बाहर आकर बुद्ध का स्वागत करना, अशोक का बौद्धि वृक्ष के पास जाना, ये सभी भी आपको इसमें देखने को मिलेंगे। सांची के द्वितीय स्तूप का वस्तु भी महास्तूप के समान ही है। इसमें कोई द्वार, तोरण द्वार नहीं है। वेदिका पर बहुसंख्यक चित्र उत्कीर्ण किए गए। तीन वेदिकाएं, भूमितल, मध्य और हार्मिका। बाकी रचना व अलंकरण महास्तूप जैसा है। तृतीय स्तूप में आप देखेंगे केवल एक द्वार, तोरण द्वार बना है। यह अपेक्षाकृत बाद की रचना है और तथा उत्कीर्ण अलंकरण से युक्त है। और उस, इसकी वेदिका पर माल, मालाधारी यक्ष मूर्तियों के साथ साथ यहाँ स्तूप पूजा, बौद्धि वृक्ष पूजा, चक्र, स्तंभ, गज, लक्ष्मी, नांग, अश्व, हाथी आदि के दृश्यों का अंकन भी अत्यंत आकर्षक एवं कलात्मक है। सांची कला में नगर जीवन से जुड़ी हुई घटनाओं का कलात्मक अंकन किया गया है। कलाकारों ने भेड़ भाड़ भीड़ भाड़ वाले दृश्यों को सर्वाधिक उन्नत तरीके से नियोजित किया है। पास एवं दूर के दृश्यों को प्रश्न एवं छाया के माध्यम से निसर्गित किया गया है इसमें। फिर आप देखेंगे कि अमरावती या अमरावली कला शैली ये आर्थिक सामाजिक उन्नति प्र, उन्नति प्रगतिशील आंदोलन को मूर्त करने का प्रबल कारक है। सातवाहन राज्य का राज्य का अमरावती क्षेत्र इन गतिविधियों का केंद्र रहा है। यहाँ बौद्ध धर्म से जुड़े हुए कलात्मक प्रतिमाओं का भी प्रचलन रहा। शिवराज मूर्ति महो शिवराज मूर्ति महोदर ने अमरावती अमरावती या अमरावली कला को चार कालों में विभाजित किया है। प्रथम युग आप देखेंगे इस 200 ईसा पूर्व से लेकर 100 ईसा पूर्व, द्वितीय को देखेंगे 100 ईसा पूर्व से 150 ईस्वी, और तृतीय को आप देखेंगे 150 ईस्वी से 200 ईस्वी, और चतुर्थ को आप देखेंगे 200 से 250 एडी ईस्वी। यह विभाजन आर्थिक समानता से उत्पन्न होने वाली सांस्कृतिक गतिशीलता के आधार पर किया गया है।
और भारत के सबसे समुन्नत आर्थिक क्षेत्र में होने के कारण अमरावती क्षेत्र में कला का सर्वोत्तम विकास हुआ। और इसमें अगर आप देखें इसमें तो इसमें आप देखने को मिलेगा कि सहभागिता भी अधिक रही है। अमरावती स्तूप को भरहुत शैली में निर्मित किया गया है। प्रथम चरण की अमरावती शैली में बौद्ध के जीवन की घटनाएं एवं लक्ष्मी गणेश की मूर्तियां मथुरा शैली में बनाई गई। पशुओं के स्वाभाविक व काल्पनिक रूपों का अंकन इस चरण में अधिक प्रभावशाली है। द्वितीय चरण में कलात्मक प्रयोग धर्मिता अधिक दिखाई देते हैं। इस कला अवधि में धारावाहिक रूप में अलंकरण शिलापट निर्मित किए गए। उनमें बौद्ध के उपदेशात्मक दृश्य दर्शनीय हैं। इन पर मथुरा की आदर्श शैली का प्रभाव है। और इसमें आप देखेंगे ये आपको दिखाई भी दे रहा होगा। अमरावती कला का तृतीय चरण सातवाहन और शक्ति एवं आर्थिक संपन्नता के पराकाष्ठा का काल था। इस काल में अवधि में महास्तूप के को विभिन्न अलंकरण से सुसज्जित किया गया था। स्तंभों के उकेरे गए कथा दृश्य भाव प्रधानता की दृष्टि से अद्वितीय हैं। इसमें बौद्ध के प्रवचन भाव को आध्यात्मिक रूप से रूप दिया गया। कलाकृतियों को निकटता एवं दूरी के परिप्रेक्ष्य में उकेरा गया है। दृश्यों के अलंकरण में सहजता और इनमें मिथ्यावाद प्राप्त नहीं होता है। अमरावती कला के चतुर्थ चरण में मानव आकृतियां अपेक्षा के लंबी और हरी हैं, जिन्हें यज्ञोपवीत धारण करते दिखाया गया है। इस काल का प्रभाव कालांतर में पल्लव मूर्ति कला पर दिखाई देता है। फिर आप देखेंगे अमरावती कला शैली के अंतर्गत मिट्टी के मूर्ति निर्माण को कला आंदोलन के मुख्य धारा में शामिल किया गया। दक्कन एवं दक्षिण भारत में काली मिट्टी का क्षेत्र होने के कारण मिट्टी की कलाकृतियों का निर्माण संभव नहीं था, लेकिन अमरावती में सफेद किलोनिन मिट्टी पाई जाती है, जिसमें जिसकी मूर्तियां सर्वाधिक उत्कृष्ट होती हैं। और ऐसे में अमरावती कला के अंतर्गत मिट्टी की मूर्ति शिल्प का को उद्योग का दर्जा दिया गया। इस मिट्टी के बने बर्तन एवं कलाकृतियां संपूर्ण एशिया दक्षिण भारत में पाई गईं और इन्हें दोहरे सांचे में निर्मित किया गया था। यह कला भारत के किसी अन्य क्षेत्र में प्रचलित नहीं थी। अमरावती ऐसा क्षेत्र था जहाँ कुंभकारों की श्रेणियां भी पाई जाती थी। इनका उल्लेख सातवाहनों के नासिक अभिलेख में देखने को मिलेगा आपको। उन्नतशील तकनीक तकनीकी एवं परंपरा से युक्त सातवाहन कला में न केवल उत्तर एवं दक्षिण के कला मूल्यों का समन्वय प्राप्त होता है, बल्कि इनमें स्वयं की स्पष्ट कला दृष्टि भी प्राप्त होती है। तो ये आपका क्या खत्म होता है, मौर्योत्तर काल आपका खत्म होता है। और मुझे लगता है जहाँ तक आप लोगों को समझ में जो आना था आ चुका होगा। और अब अगली क्लास में हम लोग कुछ आपके सवाल हों तो आप लोग पूछ लीजिएगा और आप बताते रहिए।
अगली क्लास में हम लोग संगम काल के बारे में बात करेंगे। किसके? संगम काल के बारे में बात करेंगे। और इन्हें एक से दो बार आप लोग पढ़िए और निकल जाइए आराम से। और इसी तरह आप लोगों को NCERT भी पढ़ना है, दो से तीन बार जितने बार आपके पास टाइम है पढ़िए और आराम से समझते हुए निकल जाइए। आपको रटना रटने का काम नहीं करना है। फिर आप देखिए डेटें, डेटों का रहता है काम, तो उन्हें रट लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप सभी जानते हैं टेंथ ट्वेल्थ तो है नहीं है कि आप देखेंगे कि आप क्वेश्चन यहाँ से ज्यों का त्यों आंसर रट लेंगे और परीक्षा में ज्यों का त्यों आके छाप देंगे। यहाँ आप सभी जानते हैं किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। अगर रटने का काम किया तो ये भी एक भी क्वेश्चंस का आंसर नहीं दे पाओगे आप लोग, ठीक है। चलिए तो हम लोग मिलते रहेंगे।